हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग Evolution का लेक्चर नंबर फोर और इस लेक्चर में हम लोग डील करने वाले हैं एक नए टॉपिक को जिससे रेगुलरली क्वेश्चंस आते हैं। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा है Evolution को थोड़ा सा मैं समराइज करूँगा और मैं ये चाह रहा हूँ कि आप अपने एक डाउट वो क्लियर कर लें कि जो हमने कंपटीशन को लेके बोला था कि यार डार्विन ने ऑर्गेनिक Evolution को लेके जो बात की थी वो इंटर स्पेसिफिक है या इंट्रा स्पेसिफिक। मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ। देखिए, जब हम बात करते हैं कि स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस की, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना आप। जब हम बात करते हैं स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस की तो हम ये कहते हैं कि ऑर्गेनिज्म को स्ट्रगल क्यों करना पड़ रहा है। पहला रीजन है कंपटीशन। अब ये कंपटीशन किसके साथ है? सेम स्पीशीज के मेंबर के साथ भी है, विच इज इंट्रा स्पेसिफिक, मतलब अपनी स्पीशीज के मेंबर के साथ को हम क्या बोलते हैं? इंट्रा स्पेसिफिक, जो ज्यादा सिवियर होता है। दूसरा कंपटीशन होता है इंटर स्पेसिफिक, जिसे हम बोल सकते हैं प्रिडेटर प्रे टाइप का कंपटीशन, उसे हम इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन कहते हैं। ठीक है, तो हम ये मानते हैं कि दोनों तरह का, इसके अलावा थर्ड फैक्टर होता है जो स्ट्रगल के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वो एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं। तो ये तीन फैक्टर्स हैं जो स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है और आपकी एनसीईआरटी में कहीं मेंशन नहीं किया कि इसमें से मेनली हम किसे लेंगे। एक है इंटरस्पेसिफिक कंपटीशन, इंट्रास्पेसिफिक कंपटीशन और एक एनवायरमेंट हमारे पास है। तो हुआ ये है कि हमारे पास जो इकोलॉजी की एनसीईआरटी है वहाँ पर उसने क्लियर लिख दिया है कि ऑर्गेनिक Evolution के लिए इंटरस्पेसिफिक कंपटीशन रिस्पॉन्सिबल है। तो जो 2013 NEET में क्वेश्चन आया था उसमें दोनों ऑप्शन थे, इंटरस्पेसिफिक, इंट्रास्पेसिफिक। लास्ट क्लास में मैंने आपको बोला था इंट्रास्पेसिफिक, और वो हो सकता है, ऐसा नहीं कि वो हो नहीं सकता, पर क्योंकि एनसीईआरटी ने उन तीनों में से प्रेफरेंस किसको दे दी है, इंटरस्पेसिफिक को, तो हम लोग, क्योंकि की जब बनेगी आंसर की वो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग बनेगी, तो इसका जो आंसर आएगा फिर वो इंटरस्पेसिफिक ही मार्क करो। रीजन मैं बता रहा हूं आपको, क्योंकि तीन रीजन है, इंटरस्पेसिफिक, इंट्रास्पेसिफिक और एनवायरमेंट, जिसकी वजह से क्या होती है, स्ट्रगल होती है एग्जिस्टेंस की। तो ऐसा नहीं है कि विद इन स्पीशीज कंपटीशन नहीं होता, उसमें भी विद इन स्पीशीज में भी जो बेटर होता है वो सिलेक्ट होता है, और फिर बिटवीन स्पीशीज में भी जो बेटर होता है वो सिलेक्ट होता है। तो नेचुरल सिलेक्शन तो दोनों तरीके से काम कर रहा है। तो हम अगर स्पेसिफिकली मार्क करेंगे तो इंटर स्पेसिफिक मार्क करना चाहिए। रीजन है it is given in NCERT. बाकी मैंने इसको अभी सर्च किया, कुछ बहुत ज्यादा चीजें मुझे मिली नहीं, किसी ने क्लियर नहीं बोला है कि विच इज मेन फोर्स, है ना, ऐसा कुछ क्लियर मुझे मिला नहीं, तो जो मैंने आपको था वो बता दिया आपको कि आपने क्या लेना है, आपने इंटर स्पेसिफिक ही लो क्योंकि वो आपके एनसीईआरटी को सपोर्ट कर देगा। ठीक है, क्लियर। हाँ, अब नेक्स्ट बात सुनना ध्यान से बेटा। नेक्स्ट पॉइंट ये है हमारे पास कि आ, हमें एक कंपैरिजन लेना था तीनों थ्योरीज में। तीनों थ्योरीज के कंपैरिजन में क्या था, सबसे पहले अगर मैं आपको कहता हूँ लेमार्क, लेमार्क की थ्योरी के अकॉर्डिंग मेन फोर्स क्या है? मेन फोर्स ये है एनवायरमेंटल चेंज, जिससे नीड आई और जिसने कैरेक्टर एक्वायर किया। तो नई स्पीशीज इवॉल्व करने के लिए मेन फोर्स है change environment which generate need, clear, और उससे कैरेक्टर एक्वायर हुआ। डार्विन के according main force natural selection है। और अगर हम बात करते हैं डी व्रीस की, तो डी व्रीस के अकॉर्डिंग मेन फोर्स म्यूटेशन है। तो हम यहाँ पर दो तीन चीजें डिस्कस करेंगे जो बच्चों को थोड़ा सा प्रॉब्लम रही है ना, जो थोड़ी सी प्रॉब्लम रही डी व्रीस को लेके, वो क्या थी बेटा? उन्होंने सोचा कि डी व्रीस जो है कोई प्रॉपर थ्योरी नहीं है, पर डी व्रीस ने एक प्रॉपर थ्योरी दी थी, तो उस पर हम लोग बात करेंगे। ध्यान से सुने, मैं जो बातें कह रहा हूं बेटा, देखो कहाँ आपको डाउट हो सकता था, सुनना ध्यान से। देखो आपको कहाँ डाउट हो सकता था, डाउट यहाँ हो सकता था कि हमने जैसे डार्विन ने जो बात करी थी, डार्विन ने बेटा मान लो मैं ये हाइट बना देता हूं ऐसे, दिस इज हाइट है ना, मैं ये हाइट बना देता हूं किसी चीज की, ठीक है, दिस इज मैं हाइट बना रहा हूं, ठीक है। मान लो मैंने डार्विन के अकॉर्डिंग मैंने ये ऐसे हाइट बना दी कुछ इंडिविजुअल्स की, मैंने कुछ इंडिविजुअल्स की ऐसे हाइट बना रखी है ये, ठीक है, कुछ ऐसे हाइट बना रखी है। तो डार्विन के अकॉर्डिंग ये वेरिएशन है, लेकिन डी व्रीस के अकॉर्डिंग क्या है मैं आपको दिखाता हूं। डी व्रीस के अकॉर्डिंग क्या है आप समझना ध्यान से। मान लो मैंने कुछ हाइट बना रखी है ऐसे, ठीक है, कुछ ऐसे हाइट बना रखी है। तो डी व्रीस के अकॉर्डिंग हमारे पास ये रिस्पॉन्सिबल है, मतलब आप देखो कि सडनली इतना बड़ा चेंज आएगा वो रिस्पॉन्सिबल है। तो ये जो वेरिएशन है ये लगभग मतलब मिलती जुलती वेरिएशन है। ऐसी वेरिएशन को हम कॉन्टिन्यूअस कहते हैं। कॉन्टिन्यूअस का मतलब होता है एक रेंज आती है, एक क्या आती है, रेंज आती है। और इसमें अगर आप देखोगे दिस इज कॉन्टिन्यूअस, पर सडनली एक बड़ा इंडिविजुअल आ गया, तो this type of variation is discontinuous. क्या है ये? डिसकॉन्टिन्यूअस है, ये आपको समझना है। तो डिसकॉन्टिन्यूअस वेरिएशन का मतलब सडनली एक, तो ये सडन हो गया ना, ये क्या हो गया मेरे पास, सडन हो गया। अच्छा, इसमें हम ये बोल सकते थे कि हाइट मान लो 5 फीट 5.1 ऐसे करके एक रेंज बना लेते हैं, यहां से ये फिर ये फिर ये ऐसे करके एक रेंज बना लेते हैं। इसीलिए ये जो इसको हम कह सकते थे डायरेक्शनल, इसको हम क्या बोल सकते थे, डायरेक्शनल। पर ये जो बना है ये तो सडनली बना है ना, इसलिए इसको हम डायरेक्शनलेस कहते हैं। तो आपको ये समझ आना चाहिए बेटा, आपको ये समझ आना चाहिए। और ये म्यूटेशन बेटा लार्ज है ना, लार्ज वेरिएशन है ना, एक तरीके की लार्ज वेरिएशन है, और इसमें जो वेरिएशन है छोटे छोटे चेंजेस हैं। तो ये डिफरेंस है डार्विन और डी वरीस में। आपको समझ आना चाहिए कि डी वरीस की जो वेरिएशन थी वो अचानक से बहुत बड़ी थी, इसलिए उसको डिसकंटिन्यूअस कह रहे थे और इसीलिए उसको डायरेक्शनलेस कह रहे थे, क्योंकि इसमें तो आप एक डायरेक्शन भी बना सकते हो। ये देखो सबसे छोटा, फिर ऐसे करके एक डायरेक्शन में भी जा सकते कि देखो इस तरीके से बदल रहा है। लेकिन यहाँ क्या हुआ, अचानक से बहुत ज्यादा हो गई किसी की हाइट, तो ये एक तरीके से डायरेक्शनलेस म्यूटेशन है, डायरेक्शनलेस वेरिएशन है। तो आपको क्या याद रखना है, डार्विन की जो वेरिएशन थी वो स्मॉल फ्लक्चुएटिंग वेरिएशन थी, थोड़ी थोड़ी फ्लक्चुएशंस थी, ठीक है, जो डायरेक्शनल थी, जो किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में थी। यहाँ पर जो वेरिएशन है वो सडन है, सडन है और डायरेक्शनलेस है और बड़ी वेरिएशंस है, लार्ज वेरिएशंस है। ये हमने बात की, इसको हमने कहा लार्ज वेरिएशंस है। क्लियर? ठीक है, ठीक है बेटा। तो हमने यहाँ पर लार्ज वेरिएशन की बात की। क्लियर? ठीक, तो हम यहाँ पर क्लियर हैं इस बात को लेके कि डार्विन जो है, डार्विन जो है उसने कौन सी वेरिएशन बोली और डी वरीस ने कौन सी वेरिएशन बोली है। क्लियर हो गई बात, ये था। तो डी वरीस के अकॉर्डिंग जो मेन फोर्स है Evolution की वो कौन सी है, वो म्यूटेशन है। मतलब सिंगल स्टेप लार्ज वेरिएशन जिसे हम साल्टेशन कहते हैं, और जो डिसकंटिन्यूअस वेरिएशन है, जो हमारे पास क्या है, डिसकंटिन्यूअस वेरिएशन है, ये मेन फोर्स है। इसके अकॉर्डिंग मेन फोर्स क्या है, नेचुरल सिलेक्शन। वेरिएशन ऑलरेडी होती है ऐसी मतलब कंटिन्यूअस टाइप की, और उस पर ही नेचुरल सिलेक्शन काम करता है। अब मैं यहाँ से आपको बेटा एक बार समराइज कर रहा हूँ, फटाफट से देख लो। लेमार्क की थ्योरी ने यह बोला था कि एनवायरनमेंट बदल रहा है, बदलता हुआ एनवायरनमेंट नीड जनरेट करेगा, उस नीड के अकॉर्डिंग कुछ कैरेक्टर ज्यादा यूज होंगे, कुछ कम यूज होंगे, या कोई नया कैरेक्टर एक्वायर होगा। वो एक्वायर कैरेक्टर इनहेरिट होके वही उसी को हम कह देंगे कि भाई ओरिजिन हो गई, नई स्पीशीज बन जाएगी ऐसे ऐसे। तो उसको हमने सपोर्ट किया। कुछ एग्जाम्पल थे जिराफ वाले, तो जिराफ की हमारे पास गर्दन लंबी हो गई, खाना नीचे खत्म हो गया इस वजह से, या लिम्बलेस स्नेक है ना, स्नेक्स के पैर हट गए, या वेबिंग होती है, ये सब एग्जाम्पल किसको सपोर्ट करें, लेमार्क को। फिर हमने कहा कि यार उसने टेल काटी, मतलब जो हमारे पास जो वीजमैन था, वीजमैन ने कहा यार जब तक ये जर्म प्लाज्म में नहीं जाएगा तब तक बदलाव नहीं होगा, तो उसने 22 जनरेशन तक पूंछ काटी। कुछ बच्चे कह रहे थे कि जिराफ का अपने आप हुआ, पूंछ हमने काटी, पर ये है तो मतलब एक तरीके का चेंज ना, अगर चाहे पूंछ काट भी रहे हैं, उसकी टेल कट कर रहे हैं तो चेंज ही तो है ये, ऐसा थोड़ी है। और हर जनरेशन में चेंज हो रहा है, मतलब वो कैरेक्टर एक्वायर ही तो हुआ। मान लो जिराफ ने गर्दन लंबी करी तो वो एक जिराफ की हुई होगी, उसके बाद वो कैरेक्टर एक्वायर होने के बाद वो नई स्पीशीज बन गई। ऐसे ही कह रहे हैं टेल कट करते करते क्यों नहीं टेललेस माइस बन गया। तो इसके बाद हमने बात कर ली, ये लेमार्किज्म है, ठीक है। लेमार्किज्म के बाद हम बात कर रहे थे डार्विन की। तो डार्विन में हमने बोला था कि डार्विन के बर्थ के बाद जब 1831 को उसको बॉटनी के प्रोफेसर ने बोला कि तुम वॉइस पे जाओ, डार्विन को बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट मेडिसिन में नहीं था, तो वॉइस पे गया, पाँच साल की जर्नी थी, लौट के आए तो उनके पास काफ़ी सारी फाइंडिंग्स थी। गैलापेगोस आइलैंड गए, नेचर की लाइव लेबोरेटरी थी Evolution की वो, और वहाँ उन्हें बर्ड की स्पीशीज मिली, थर्टीन स्पीशीज थी, ब्लैक बर्ड थे, फिंचेस कह रहे हैं उन्हें, वो थे वहाँ पर। और गैलापेगोस आइलैंड में उन्होंने जो ऑब्जर्वेशन करी उसे नोट किया। फिर जब वो लौट के आए तो उन्होंने क्या किया, वेलेस जो मतलब मैल्थस का जो एसे था वो पढ़ा ओवर प्रोडक्शन पे। ना ओवर प्रोडक्शन का मतलब होता है हर स्पीशीज के पास इंटरनल कैपेबिलिटी होती है रिप्रोड्यूस करने की बहुत फास्ट, इवन एलिफेंट के पास भी बहुत फास्ट है, भले रिसोर्सेज नहीं मिलते तो वो स्लो रिप्रोड्यूस करते हैं। तो ओवर प्रोडक्शन मेनली उस ऑर्गेनिज्म की आर पे डिपेंड करता है, which is B minus D, R पे डिपेंड करता है। खाना मिलेगा तो कोई भी रिप्रोड्यूस कर सकता है। तो हम ये कह रहे हैं कि ऑर्गेनिज्म की ओवर प्रोडक्शन होती ही है, मतलब एक ऑर्गेनिज्म इतने बच्चे बनाता है जितने की जरूरत नहीं होती, ठीक है। अब वो ओवर प्रोडक्शन होती ही है। हमने कहा पॉपुलेशन साइज कांस्टेंट रहता है, ठीक है, वेरिएशन ऑलरेडी प्रेजेंट भी रहती है। अब क्या होता है, अब क्योंकि रिसोर्सेज लिमिटेड है, स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस। अब ये स्ट्रगल कैसा है, इंट्रा स्पेसिफिक भी है, इंटर स्पेसिफिक भी है, और बदलते हुए एनवायरनमेंट को लेकर भी स्ट्रगल है। लेकिन जो चीज ध्यान से सुनेंगे, अगर आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे जहाँ पर इन्होंने वो जो दिया था क्रिएशन, स्पेशल क्रिएशन के बारे में, तो इन्होंने क्लियर बोला है जो भी कोई वेरिएशन अगर रिप्रोडक्शन को, मतलब कोई भी ऐसी वेरिएशन जिसकी वजह से ऑर्गेनिज्म ज़्यादा नंबर बना सकता है, मतलब सक्सेसफुली रिप्रोड्यूस कर सकता है, अपने नंबर बढ़ा सकता है, वो सिलेक्ट हो जाती है। तो कहीं ना कहीं रिप्रोडक्टिव फिटनेस की बात की गई है डार्विन की थ्योरी में। उसके बाद हम कहते हैं नेचुरल सिलेक्शन लग गया, उसके बाद नई स्पीशीज आ जाएगी। पर हमने कहा था कि कुछ कुछ फैक्ट, फैक्ट्स हैं जो हमें मान के चलने पड़ेंगे डार्विन के लिए। पहला फैक्ट हमें क्या मान के चलना पड़ेगा कि भाई पॉपुलेशन साइज स्टेबल है, मतलब बहुत फ्लक्चुएटिंग नहीं है। ऐसा नहीं कि आज दस लोग हैं कल सौ लोग हैं, एक स्टेबल पॉपुलेशन के अंदर हम नई स्पीशीज इवॉल्व कर रहे हैं। दूसरा हम कह रहे हैं कि वेरिएशन उसमें पहले से है, है ना, वेरिएशन उसमें क्या है, पहले से है, और रिसोर्सेज लिमिटेड है, और जो भी वेरिएशन है वो इनहेरिट वाली है। जैसे ये वेरिएशंस हैं ये इनहेरिट होने वाली है। तो डार्विन इस बात पे साइलेंट था, ये वेरिएशंस आई कहाँ से, क्लियर, ये वेरिएशन आई कहाँ से। सोमैटिक और जर्म सेल की बात भी नहीं करी, इसके लिए उन्हें सपोर्ट थ्योरी देनी पड़ी, थ्योरी ऑफ पैनजेनेसिस। वो जो थ्योरी थी पैनजेनेसिस, उसने सपोर्ट कर दिया कि कहीं ना कहीं जर्म सेल की बात कर दी, पर सोर्स ऑफ वेरिएशन के लिए डार्विन साइलेंट थे। तो डार्विन ने सिलेक्शन ऑफ मतलब सर्वाइवल ऑफ the fittest तो बोला, पर ये नहीं बताया कि ये फिट ऑर्गेनिज्म आया, वेरिएशंस आई कहाँ से। इस बात पे डार्विन साइलेंट थे। ठीक है, क्लियर है। और हमारे पास बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे कि इंडस्ट्रियल मेलानिज्म, हमारे पास माइक्रोब्स वाला, ठीक है, को Evolution. अब को Evolution कैसे सपोर्ट कर रहा है नेचुरल सिलेक्शन को? क्योंकि अगर वो साथ में इवॉल्व हो रहे हैं तो दोनों में एक दूसरे को सपोर्ट करने के फीचर है, तो नेचर उन्हें सिलेक्ट करती चली गई एक दूसरे की हेल्प करने के लिए। जैसे आप याद करो, हमने पढ़ा था brood parasitism, is is it example of natural selection? हम कहेंगे डेफिनेटली, क्योंकि अगर उस पैराग्राफ को आप पढ़ोगे तो आपको ये पता चलेगा कि ब्रूड पैरासिटिज्म में क्या लिखा है एनसीईआरटी ने, कि वो जो कुक्कू बर्ड है वो गिरा देती है क्रो के उस एग को जो मैच नहीं करता उसके एग से, इसीलिए धीरे धीरे जो क्रो का एग है वो कलर में मैचिंग में आ गया, तो बिल्कुल डेफिनेटली वो है, समझ रहे हैं। तो brood parasitism is an also example of क्या, किसका एग्जाम्पल है? नेचुरल सिलेक्शन को सपोर्ट कर रहा है। वो जो याद करो ऑफ्रिस वाला, ऑफ्रिस में भी अगर उसके कलर्स चेंज हो रहे हैं फ्लावर के या मार्किंग्स बदल रही हैं तो वो रिजेक्ट हो रहा है। मार्किंग्स मैच, तो इसका मतलब दो तरह के फ्लावर होंगे, एक की मार्किंग मैच नहीं कर रही, एक की कर रही है। तो ये वाले अगर सिलेक्ट हो गए, ये वाले प्लांट सिलेक्ट हो गए जिनकी मार्किंग पॉलिनेशन के थ्रू, तो ये नेचुरल सिलेक्शन है। तो नेचुरल सिलेक्शन को सपोर्ट करने के बहुत सारे एग्जाम्पल्स थे। उसके बाद आ गई हमारे पास डी व्रीस की थ्योरी। डी व्रीस की थ्योरी का मेन फोकस था कि स्पीशिएशन के लिए सिंगल म्यूटेशन रिस्पॉन्सिबल है, ऐसा, ऐसी थोड़ी सी वेरिएशन से नई स्पीशीज नहीं बनेगी, उसे उन्हें बोला सिंगल लार्ज वेरिएशन। अब जो उसके एग्जाम्पल थे जो मैंने बताया आपको, हेयरलेस डॉग, मतलब क्या हुआ, सारे डॉग्स में से कोई ऐसा डॉग नहीं था जिसको कम हेयर थे या किसी को बहुत थोड़े हेयर थे, सडनली एक डॉग अपीयर हो गया जो बिल्कुल हेयरलेस था। अगर इस तरह की वेरिएशन है, मान लो आपके पास 100 डॉग हैं, 100 के 100 डॉग में से 99 डॉग्स जो हैं उनके नॉर्मल हेयर एक एवरेज हेयर है, लेकिन एक डॉग अचा-, अचानक से अगर हेयरलेस आता है, then it support which theory? आप सोचो जरा, it support which theory? It support de Vries की म्यूटेशन थ्योरी। समझो इस बात को। मान लो आप, आपको, आ, आप जो है आपको मन कर रहा है उड़ने का, ठीक है, आप छत से कूद रहे हो और आपके विंग्स आ जाते हैं, it support which theory? आप सोचो, it support Lamarckism, है ना, लेमार्किज्म। मान लो आपको पानी में डाल दें और आपके पास फिन्स आ जाए, गिल्स आ जाए, that support Lamarckism. समझो इस बात को, ये लेमार्किज्म सपोर्ट कर रहा है। और मैं अगर आपको कह रहा हूं कि 100 इंडिविजुअल है, 100 के 100 की आंखें यहां पर है, सामने है, एक इंडिविजुअल है जिसकी आंखें यहां पर है, दैट ये क्या सपोर्ट कर रहा है? ये सपोर्ट कर रहा है किसको? ये डी व्रीस को सपोर्ट कर रहा है। लेकिन अगर 100 इंडिविजुअल है, सोचना इस तरीके से, अगर 100 इंडिविजुअल है उसमें से 80 इंडिविजुअल की आँखें सामने हैं, उसमें से पाँच ऐसे हैं जिनकी यहाँ है और पाँच ऐसे हैं जिनकी यहाँ है, तो एक एक एक, एक मेरे पास वेरिएशन का एक एक रेंज टाइप की कुछ चीज बन रही है, तब मैं कह सकता हूँ ये डार्विन को सपोर्ट कर सकता है। तो डार्विन को सपोर्ट कराने के लिए आपको इस तरह के फीचर्स चाहिए जो ऐसे मतलब आपको एक रेंज में दिखते हो। किसमें दिखते हो? रेंज में दिखते हो। यहाँ तक समझ में आ रही है? तो हम बेटा ये नेचुरल सिलेक्शन की जो जो डार्विनिज्म को सपोर्ट करने के कभी भी आपको एग्जाम्पल्स आए तो इस तरीके से देखोगे। जैसे मैं कहूँ in a herd of 200 cow है, उसमें से मेरे पास सारी काउ जो है उनके लॉन्ग हॉर्न है, ठीक है, लंबे सींग है, उसमें सिर्फ एक या दो काउ ऐसी है जिसके शॉर्ट हॉर्न है, बाकी कोई रेंज ही नहीं मिल रही। Then this support de Vries actual में, समझ आ रहा है। लेकिन अगर मुझे रेंज मिले हॉर्न के साइज की, then it support Darwinism, ठीक है। और अचानक से क्या हो जाए, प्रीडेटर आ जाए और उसके हॉर्न निकल आए प्रीडेटर आते ही बचने के लिए, then it support Lamarckism, need आ गई। अब ठीक है, चलिए आगे जाते हैं। आगे की कहानी बेटा हम लोग कहां पहुँच गए हैं? देखो Evolution एक स्टोरी है, मैं हमेशा बिलीव करता हूं ये रियल स्टोरी है और ये समझ आनी चाहिए। Evolution एक स्टोरी है और इस स्टोरी को हम आगे लेकर जाएँगे। हेल्थ इश्यूज लगे रहते हैं पर कोई दिक्कत नहीं है, कहानी चलती रहेगी। देखो मैं क्या बोल रहा हूं बेटा, Evolution एक स्टोरी है, स्टोरी कैसे आगे मूव करेगी। हमने सबसे पहले एटमॉस्फेयर इवॉल्व करा, फिर हमने अर्थ इवॉल्व करी। जब हमने अर्थ इवॉल्व करी तो अर्थ का मतलब सबसे पहले हमने यूनिवर्स इवॉल्व किया, अर्थ का एटमॉस्फेयर इवॉल्व किया, सेल इवॉल्व किया पहला। जब पहला सेल इवॉल्व किया फिर हमने ऑर्गेनिक Evolution की बात की। ऑर्गेनिक Evolution को बताने के लिए हमारे पास थ्योरीज थी। अब हम यहाँ पर तीन पॉइंट पढ़ते हैं ऑर्गेनिक Evolution में, जो मैंने आपको हमेशा से डिस्कस करने के लिए बोला है। तीन पॉइंट बात करते हैं हम ऑर्गेनिक Evolution में, और उसमें हम क्या बात करते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं थ्योरीज की जो हमने डिस्कस कर ली, लेमार्किज्म, डार्विनिज्म और डी व्रीस की म्यूटेशन थ्योरी। फिर एविडेंसेस ऑफ Evolution और mechanism of evolution. Mechanism of evolution वो टॉपिक है जिसमें genetic drift, Hardy Weinberg principle, ये सारे टॉपिक कवर होते हैं। और ये वो टॉपिक है जो आपको जेनेटिक्स से जोड़ेगा। और मैं फिर बोल रहा हूं ये बहुत कंफ्यूजिंग टॉपिक है, बहुत सारे बच्चों को ये परेशान करता है और वो रटते हैं इसे। आज हम जा रहे हैं मैकेनिज्म ऑफ Evolution पढ़ने, और प्लीज ध्यान से पढ़ना फोकस करके, because आपका फोकस आपको ये डिसाइड करेगा कि आपने कितना समझा और क्वेश्चन को आप फिर कैसे डील करोगे। क्योंकि क्वेश्चन आसान आता है, हम पढ़ते उसको गलत तरीके से हैं सिर्फ, इसलिए वो मुश्किल लगता है, क्वेश्चन मुश्किल नहीं आता। ठीक है, हम बात कर रहे हैं टॉपिक की जिसे हम कह रहे हैं मैकेनिज्म ऑफ Evolution.
मैकेनिज्म ऑफ Evolution किसका? ऑफ स्पीशीज। हम एक मैकेनिज्म पढ़ रहे हैं किसका? ऑर्गेनिक Evolution का, है ना। हम स्पीशीज इवॉल्व करने की बात कर रहे हैं, हम कह रहे हैं कि नई स्पीशीज कैसे इवॉल्व करेगी उसकी बात कर रहे हैं। Somehow we are studying speciation. अगर हम ध्यान से देखें, हम आज बात करने वाले हैं स्पीशिएशन की। अब ये स्पीशिएशन वर्ड सुनने में बहुत शानदार लग रहा है, इसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है? एग्जैक्ट मीनिंग होता है कि किस तरीके से स्पीशीज इवॉल्व करेंगी, मतलब हमारे पास किस तरीके से हमारे पास स्पीशीज इवॉल्व करेंगी, how new species evolve, इसका डिस्कशन है। ठीक है, इसका डिस्कशन है, मैं इसे डिफाइन नहीं कर रहा हूं। स्पीशिएशन है क्या वो बताया जस्ट आपने, किस बात का डिस्कशन है कि नई स्पीशीज कैसे इवॉल्व करेंगी। अब जरा मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना कि हम कैसे मूव करने वाले हैं। देखो, मैं, मैं आपको स्पीशिएशन समझाने से पहले जीन पूल समझाना चाह रहा हूं, क्योंकि जीन पूल के बाद मैं स्पीशिएशन की डेफिनेशन लिखूंगा तो मैं आपको बता पाऊंगा कि स्पीशिएशन एग्जैक्टली होता क्या है। ठीक है, तो एक बार जरा जीन पूल देख लेते हैं, उससे स्पीशिएशन की डेफिनेशन देखेंगे। और जो जो चीज मैं इसमें बता रहा हूं वो सारी एग्जाम के लिए उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितनी अभी तक हमने बाकी चीजें पढ़ी। तो जीन पूल को समझते हैं ना, what is gene pool, what is gene pool, है ना। जीन पूल क्या होता है, ये टर्म बड़ी अच्छी है और बहुत सारे बच्चों को पता नहीं है एग्जैक्टली होती क्या है ये टर्म। तो एक बार जीन पूल को देख लेते हैं। देखो जरा ध्यान से बेटा, हमने क्या किया, एक ज्योग्राफी बना ली। देखो ध्यान से, मैं क्या कह रहा हूं, मान लो जीन पूल का क्या मतलब है। जीन पूल का मतलब है कि आप क्या करो, एक ही स्पीशीज के सारे मेंबर ले लो। तो सबसे पहले जीन पूल को कैसे देखो, टेक ऑल मेंबर, सही है। तो आप क्या करो, जीन पूल को बताने के लिए कंसीडर करो, consider all members of one species in a given geographical area. किसी गिवन ज्योग्राफिकल एरिया में आप क्या करो, ध्यान सुनेंगे बेटा, ध्यान सुने, consider all members of one species in a given geographical area. किसी गिवन ज्योग्राफिकल एरिया में आप क्या करो, सारे मेंबर ले लो एक स्पीशीज के, मतलब एक स्पीशीज के सारे मेंबर ले लो गिवन ज्योग्राफिकल एरिया में, उसमें डिफरेंट टाइप की जो जीन्स हैं उन्हें हम जीन पूल कहते हैं। What is gene pool? Gene pool का मतलब, मान लो ये ऑर्गेनिज्म ए वन है, ये ऑर्गेनिज्म A2 है, ये ऑर्गेनिज्म A3 है, ये ऑर्गेनिज्म A4 है, ठीक है। ये चारों सेम स्पीशीज के हैं, ये ऑल फोर जो हैं ये मेरे पास, ये चारों सेम स्पीशीज के हैं। ध्यान से सुनना जीन पूल क्या होता है। ये सेम स्पीशीज के हैं, A one, A two, A three, ये सेम स्पीशीज के हैं। इनमें मैं जीन्स के नाम लिख देता हूं। मान लो इनमें जीन्स हैं मेरे पास capital B small B capital D small D, इसमें है capital D small D capital E small E, इसमें है मेरे पास capital D small D capital P small P, इसमें मेरे पास कैपिटल बी स्मॉल बी, फिर मैंने लिख दिया capital R small R. Now what is gene pool? Gene pool हमारे पास क्या होता है? सम टोटल ऑफ, ध्यान से सुनेंगे, sum total of all different allele, all different allele of individual of same species in a given geographical area. मतलब किसी गिवन ज्योग्राफिकल एरिया में, जैसे तुम्हारे पास A one, A two, A three, A four, ये सारे सेम स्पीशीज के मेंबर हैं। A one, A two, A three और ए फोर, ये सारे सेम स्पीशीज के हैं। ये सारे क्या है हमारे पास? सेम स्पीशीज के हैं। तो जीन पूल क्या हो गया? जीन पूल हो गया मेरे पास sum total of, sum total of all different type of allele, all different type of allele, allele, ध्यान सुनेंगे, all different type of allele in a, in a population of one species, population of one species. तो जीन पूल का क्या मतलब हो गया? इन सब में अलग-अलग टाइप की एलील कौन-कौन सी हैं, ये हैं, आप देख लो। ये अगर मैं देखूं सब में अलग-अलग अगर मैं देख पा रहा हूं तो ये मेरे पास है, ये मेरे पास जीन पूल है। मतलब इसकी जितनी भी एलील्स हैं जो अलग-अलग हैं, अलग-अलग कैसे, जैसे ये, ये, फिर ये रिपीट हो गई, यहां पर इसको हटा दिया हमने, तो हम ये कहेंगे what is gene pool? Sum total of, sum total of all different allele of one species in a common geography. Repeat कर देता हूं, फिर से सुन लो। जीन पूल का मतलब है, मान लो यहां पर एक एरिया ले लेते हैं इतना बड़ा, इसमें 20 लोग हैं, उन 20 लोगों में कुछ कॉमन जीन है, वो रिकॉमन हो सकता है, और कुछ अनकॉमन है। उन सबको इकट्ठा ले लूं और मैंने कह दिया ह्यूमन की पॉपुलेशन, मतलब उस एरिया में कितने ह्यूमन हैं, उसको हम जीन पूल कहते हैं। तो जीन पूल होता है sum total of all different type of allele in a population of one species, उसे हम क्या बोल देते हैं, जीन पूल बोल देते हैं। जितनी ज्यादा उनमें वैरायटीज होंगी उतना बड़ा जीन पूल होगा। अच्छा मुझे एक चीज बताओ जरा, मैं आपको कहता हूं, ध्यान से सुनना, मैं आपको कहता हूं कि एक रोज है, रोज के अंदर 20 जीन है, उसकी वेजिटेटिव प्रोपगेशन से, वेजिटेटिव प्रोपगेशन से आ, मेरे पास एक रोज है उसमें 20 जीन है, 5 रोज और बना दिए, तो उसमें फिर कोई नई जीन थोड़ी ऐड होगी क्योंकि वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से बना है। तो कहीं ना कहीं आपको ये समझ आना चाहिए कि हमारे पास जो जीन पूल एग्जैक्टली होता क्या है, क्योंकि हम ये मानते हैं कि एक ही स्पीशीज के मेंबर्स में वेरिएशन जरूर है, कुछ ना कुछ अंतर है। तो डिफरेंट, एक तो पहले हमने कॉमन जीन ले ली, ठीक है, हमने क्या करी, कॉमन जीन ले ली, और फिर हमने कहा अनकॉमन ले ली। तो हम अगर बात कर रहे हैं आपको, तो हम जीन पूल को ऐसे बोल रहे हैं आपको, देखो ध्यान से, जैसे मैंने आपको कहा ये ए वन है, इस ए वन में मान लो हंड्रेड जीन है, ए टू में क्या है हंड्रेड है, ए थ्री में क्या है हंड्रेड जीन है, ए फोर में क्या है हंड्रेड जीन है। पहले जीन पूल समझो तभी समझ आएगा ये, ठीक है। इसमें मान लो एट्टी कॉमन है, मैं कहता हूं एट्टी कॉमन है सब में, common in A one, A two, A three, A four में एट्टी कॉमन है। तो जीन पूल क्या होगा, जीन पूल ये होगा बेटा, जीन पूल ये होगा मेरे पास 80 जो कॉमन है प्लस 20 जो चारों में अलग-अलग है, इसको हम क्या बोलेंगे, जीन पूल बोलेंगे। तो जीन पूल हमारे पास कितना हो गया, हंड्रेड थर्टी जीन्स हो गई। तो इसका मतलब टोटल देख लो ए वन ये और ये सारे सेम स्पीशीज के हैं, तो सेम स्पीशीज का हमने ये जीन पूल लिख दिया आपको। तो जीन में देख लो, जीन पूल में ज्यादा जीन है किसी भी इंडिविजुअल से, क्योंकि उसमें हम एक से ज्यादा इंडिविजुअल कंसीडर कर रहे हैं, इसे हमने जीन पूल बोल दिया। अगर जीन पूल समझ आएगा तभी आगे समझ आएगा। तो जीन पूल का सिंपल मीनिंग समझो, आप एक ही स्पीशीज के बहुत सारे मेंबर लो, उनमें कुछ कॉमन जीन होंगी, कुछ अनकॉमन जीन होंगी। कॉमन जीन प्लस अनकॉमन भी ले ली, कॉमन ले लो एक ही बार काउंट करो, अनकॉमन ले लो तो उसे हम क्या बोलते हैं, जीन पूल बोलते हैं। अब अगर मैं आपको कहता हूं नई स्पीशीज कैसे इवॉल्व होगी, नई स्पीशीज ऐसे इवॉल्व होती है, ध्यान सुनेंगे, नई स्पीशीज ऐसे इवॉल्व होती है कि जो इसके अंदर जीन्स हैं या एलील है, इनकी फ्रीक्वेंसी में बदलाव हो। ध्यान से सुनेंगे, नई नई स्पीशीज कैसे इवॉल्व होती है। मान लो ये सारी सेम स्पीशीज है, मेरे पास इन्हीं से कोई दूसरी स्पीशीज बन रही है बी वन, तो उसकी, उसमें जीन डिफरेंट है, इसमें जीन अलग है, तो नई स्पीशीज बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं एलील और जीन फ्रीक्वेंसी में बदलाव लाना पड़ेगा। तो अगर मैं स्पीशिएशन की आज बात करने वाला हूं, मैं मैकेनिज्म की बात करने वाला हूं, तो मैं सबसे पहले आपको यह समझाने वाला हूं कि नई स्पीशीज बनाने के लिए, समझना ध्यान से, नई स्पीशीज बनाने के लिए जो एग्जिस्टिंग जीन पूल है इनमें कुछ बदलाव होगा, कुछ चेंज होगा, कुछ स्पीशीज की फ्रीक्वेंसी घटेगी बढ़ेगी, उससे फिर धीरे धीरे नई जीन बनेगी। तो अगर मैं स्पीशिएशन को डिफाइन करूँगा तो मैं लिखूँगा speciation is evolution of new species by change in allele और gene frequency of existing gene pool. जो स्पीशीज ऑलरेडी हैं इनकी किसी जीन्स में बदलाव, मान लो इससे नई स्पीशीज बननी हो तो इसकी मान लो ये दो जीन अलग हो जाए और उससे क्या हो, ये किसी के साथ रिप्रोडक्शन नहीं कर सकता हो, फिर ये एक नई स्पीशीज में बन जाएगा। तो कहीं ना कहीं क्या किया मैंने, इसकी फ्रीक्वेंसी पॉपुलेशन में घटा दी, कैपिटल बी स्मॉल बी की फ्रीक्वेंसी घटा दी और किसी और जीन की फ्रीक्वेंसी बढ़ा दी। तो स्पीशिएशन कैसे होता है? जीन पूल आपके सामने है, तो जीन पूल एक ऐसी चीज होती है, sum total of all different allele को हम क्या बोल देते हैं, जीन पूल बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? जीन पूल बोल देते हैं। मतलब उस एरिया में स्पीशीज ना देखकर मैं कहूँगा अलग-अलग टाइप की एलील देख लो कितनी है, क्योंकि 80 कॉमन हो गई वो तो अलग है ही, उसके अलावा अनकॉमन वाली भी लोगे तो फिर टोटल अलग-अलग टाइप की जीन हो गई। अब किसी जीन की फ्रीक्वेंसी कम होती चली जाए, उससे क्या होगा, जो ऑर्गेनिज्म में बदलाव स्टार्ट हो जाएँगे और वो इतना ज्यादा अलग हो जाए कि नई स्पीशीज बन जाए। तो स्पीशिएशन के लिए जरूरी क्या है हमारे पास एग्जिस्टिंग, ध्यान सुनेंगे बेटा, स्पीशिएशन के लिए जरूरी क्या है हमारे पास, एग्जिस्टिंग जीन जो है, एग्जिस्टिंग जीन पूल है, उसमें बदलाव। सिंपल ये समझो, कुछ पॉइंट समझो जो आपको समझ आने चाहिए। अब देखो मैं क्या बोल रहा हूं, what is gene pool? Different type of allele present in a species in a given area, that is gene. Now how species evolve? Speciation occur change in allele frequency और जीन फ्रीक्वेंसी। कैसे होगा देखो ध्यान से, ध्यान से देखो, हम स्पीशिएशन को डिफाइन करेंगे। एक बार डेफिनेशन लिख रहा हूं, स्पीशिएशन क्या है? It is evolution of new species. अब ये जिसको क्लियर नहीं हुआ दोबारा से देखना इस पार्ट को। It is evolution of new species by gene pool, पहले क्लियर होना चाहिए, by change in, by change in allele frequency, क्योंकि एलील और जीन एक ही जैसी बात करते हैं हम लोग, gene frequency in a gene pool, in a gene pool, ठीक है। इसे हम क्या बोल रहे हैं, इसे हम स्पीशिएशन कह रहे हैं। जीन पूल कुछ ऐसा दिख सकता है, आप देखो अगर ये सारे आपको ग्रीन फ्रॉग्स दिख रहे हैं, उसमें ये कुछ अलग है ना, ये अलग है, ठीक है। अब क्या हो जाए, इनमें कुछ ऐसी जीन्स हैं, इनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ने लगे, मतलब इस इनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ने लगे और फिर ये ग्रीन वालों से अलग हो जाए, और फिर ये इनकी देखो अभी क्या है, अभी तो सिर्फ वेरिएशंस हैं, this is variation. अगर आप ध्यान से देखो ये जीन पूल है। जीन पूल का मतलब हमने अलग अलग टाइप के सारे ले लिए, जीन पूल है। मैं सिंपल ये कह रहा हूँ कि ये वेरिएशंस हैं, ये वेरिएशंस हैं, ये अलग एलील्स हैं इसमें कुछ। अगर ये इतने ज़्यादा अलग हो जाएँ कि इसके बीच में रिप्रोडक्शन हो ही ना सके, इतने ज़्यादा अलग हो जाएँ कि इसके बीच में इन, इसका रिप्रोडक्शन इनसे रुक जाए, तो ये एक अलग स्पीशीज बन बन जाएगी। तो इसके लिए क्या होगा, इसमें कुछ पर्टिकुलर टाइप की एलील्स अलग हो जाएँगी। तो हम यहाँ पर सिंपल ये समझ रहे हैं, नई स्पीशीज बनाने के लिए क्या करना है, एग्जिस्टिंग पॉपुलेशन में कुछ वेरिएशन आती है और वो वेरिएशन फिर सिलेक्ट होके इतनी ज़्यादा अलग हो जाएँ कि वो एग्जिस्टिंग वाले से रिप्रोडक्शन ना कर सकें, तो हम कहते हैं नई स्पीशीज बन जाएगी। अब यहाँ से हमें नई स्पीशीज बनाने का पूरा कॉन्सेप्ट समझना है, पर आज अभी तक आपको दो बातें समझ आनी चाहिए। पहली बात कि जीन पूल क्या होता है। जीन पूल का मतलब sum total of all different type of allele. दूसरी बात आपको यह समझ आना चाहिए कि स्पीशिएशन का मतलब है कहीं ना कहीं हमारे पास कुछ पर्टिकुलर एलील्स को सिलेक्ट किया जा रहा है और कुछ को रिजेक्ट किया जा रहा है, और उससे क्या होता है, जो ऑर्गेनिज्म बनते हैं वो एग्जिस्टिंग वालों के साथ रिप्रोडक्शन करने की कैपेसिटी नहीं रखते, तो इसका मतलब वो नई स्पीशीज बन गई। तो हम यहाँ पर अब कॉन्सेप्ट को आगे लेकर जाते हैं और एक नई चीज सीखते हैं जिसे हम कहते हैं इंटीग्रिटी ऑफ जीन पूल। ये बहुत जरूरी बात है क्योंकि हमें ये समझना है। देखो हम हम क्या कहते हैं, हम ये कह रहे हैं मान लो ये मेरे पास एक जीन पूल है, तो जीन पूल कैसे खुद को ना बदले, मतलब वो स्पीशीज बनी रहे, कैसे वो नई स्पीशीज। देखो एक चीज और भी है ना बेटा, जीन पूल ये भी तो चाहता होगा कि मैं ना बदलूं। क्यों ना बदलूं? ताकि मेरी अपना अस्तित्व बना रहे। तो हम एक पहले ये समझेंगे कि इंटीग्रिटी ऑफ जीन पूल क्या है, जीन पूल खुद को कैसे मेंटेन रखता है, क्यों मेंटेन रखता है। उसके बाद अगर इसमें बदलाव होते हैं जीन पूल में तो फिर नई स्पीशीज क्यों आती है, कैसे आती है। तो अभी हमने जीन पूल समझा, हमने स्पीशिएशन की सिर्फ डेफिनेशन समझी है। अब हम क्या बताने जा रहे हैं बेटा, हम बताने जा रहे हैं जीन पूल की इंटीग्रिटी के बारे में। बहुत ध्यान से समझना और कुछ को दो बार देखना भी पड़ जाए तो देखना जरूरी से, क्योंकि ये समझ आ गया तो बहुत सारे क्वेश्चन समझ आ जाएँगे आपको इससे related. Integrity of gene pool का क्या मतलब है, देखो हम क्या बता रहे हैं आपको, ध्यान से समझना। What is integrity of gene pool, ध्यान से सुनो। मान लो मैं आपको एक चीज दिखाता हूं, ध्यान से देखना बेटा जो मैं बताऊँगा। मान लो आपके पास ये काऊ है एक, एक सब काऊ की स्पीशीज है। अगर मैं जेनेटिक्स के लेवल पर देखूँ तो मुझे काऊ नहीं दिखती। जेनेटिक्स के लेवल पे अगर मैं देखूँ तो यही चीज मुझे कैसी दिखती है, ऐसी। मुझे सिंपल ये चीज दिखती है कि इनमें अलग-अलग टाइप की जो जीन्स हैं उनको लिख दिया मैंने, मतलब मुझे सिर्फ ये दिखता है। मतलब अगर मैं ध्यान से देखूँ तो इन सब में मिलाकर मेरे पास ये अलग-अलग टाइप की ये जीन्स हैं, अलग-अलग टाइप की। तो ये तो पॉपुलेशन है, ये पॉपुलेशन, ये जीन पूल है ना। तो अगर मैं ध्यान से देखूँ ये पॉपुलेशन किसकी है, पॉपुलेशन है एक स्पीशीज की, सारी काऊ है, तो ये पॉपुलेशन है किसकी, वन स्पीशीज की, ये एक स्पीशीज की पॉपुलेशन है, ठीक। अच्छा, अगर मैं इधर देखूँ तो मुझे सिर्फ जीन्स दिख रही है जो इन सारी काऊ में मिलाकर है अलग-अलग टाइप की, इसे मैं जीन पूल कह रहा हूँ। इसे मैं क्या कह रहा हूँ, जीन पूल। मेरा यह कहना है बेटा कि जीन पूल खुद को बनाए रखना चाहता है, खुद को बनाए रखना चाहता है मतलब भाई ये स्पीशीज भी तो चाहेगी मैं बनी रहूँ, तो जीन पूल क्या करता है, खुद की इंटीग्रिटी मेंटेन रखना चाहता है। हम ये समझते हैं कि जीन पूल की इंटीग्रिटी कैसे मेंटेन होगी। पहला, मान लो ये काऊ, इसके पास capital A small A gene है, ऐसी एक और है, ठीक है, क्लियर, और कैपिटल बी स्मॉल बी भी है। अगर ये काऊ यहाँ से बाहर चली जाए, क्लियर, तो हम कहेंगे इंटीग्रिटी डिस्टर्ब हो सकती है, मतलब वो जीन लॉस हो सकती है। तो हम यहाँ पर दो चीजें समझ रहे हैं बेटा, हम यहाँ पर दो चीजें समझ रहे हैं कि जीन पूल क्या है। जीन पूल की इंटीग्रिटी का मतलब यह है कि किसी स्पीशीज को अपनी एग्जिस्टेंस बनाए रखने के लिए जीन पूल की इंटीग्रिटी मेंटेन रखना है, मतलब जीन पूल में बहुत बड़े बदलाव नहीं होने चाहिए। अब ये कैसे पॉसिबल है कि जीन पूल की इंटीग्रिटी मेंटेन रहे, मैं आपको दिखाता हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि how integrity of gene pool can be maintain, इसको हमें समझना है, ठीक है। तो सबसे पहले ये समझो जीन पूल का मीनिंग क्या है। आपको काऊ दिखती है, ध्यान से सुनो बेटा, आपको काऊ दिखती है और एज अ जेनेटिसिस्ट अगर मैं देखूँगा तो मुझे जीन्स दिखती हैं, काऊ नहीं दिखती। तो काऊ के अंदर डिफरेंट टाइप की जीन्स को हम क्या बोल रहे हैं, जीन पूल को कह रहे हैं। तो in, in all cow species, in all sorry cow of one species different type of, different type of alleles is gene pool. और हम ये कह रहे हैं कि किसी स्पीशीज का एग्जिस्टेंस बनाए रखने के लिए, समझो इस बात को, किसी स्पीशीज का एग्जिस्टेंस बनाए रखने के लिए टू मेंटेन, टू मेंटेन, थोड़ा पेशेंसली देखना इसे ध्यान से, existence of any species, integrity of gene pool important है। इंटीग्रिटी ऑफ जीन पूल क्या है, is important. तो हमें यह समझना है कि जीन पूल की इंटीग्रिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मुझे किसी स्पीशीज का एग्जिस्टेंस बनाए रखना है तो मुझे कहीं ना कहीं क्लियर, कहीं ना कहीं क्या करना है, इंटीग्रिटी बनाए रखनी है। कहीं ना कहीं क्या करना है, इंटीग्रिटी बनाए रखनी है। क्लियर, यहां तक समझे बेटा ध्यान से। हमें क्या करना है, ठीक है, तो to maintain existence of, uh, any species, integrity of gene pool is important. हमें इंटीग्रिटी जीन पूल की मेंटेन रखनी है। क्लियर, हमें जीन पूल की इंटीग्रिटी क्या रखनी है, मेंटेन रखनी है। कैसे मेंटेन रखनी है ये ध्यान रखें बेटा, ध्यान से सुने, कैसे मेंटेन रखनी है इस चीज को समझो, ठीक है। ध्यान सुनो बेटा, हम कैसे, अ, इस चीज को समझेंगे कि इंटीग्रिटी ऑफ जीन पूल हमें कैसे मेंटेन रखनी है, इस चीज को समझेंगे हम, ठीक है। क्लियर, देखो हम कैसे मेंटेन रखते हैं, ध्यान से सुनेंगे बेटा। मान लो मैंने ये, ये अलग-अलग जीन बना दी ऐसे, ये अलग-अलग जीन्स हैं, ठीक है, ये अलग-अलग जीन्स हैं, ठीक। अब मैं आपको क्या बोल रहा हूं ध्यान से सुनना बच्चे, मैं क्या बोल रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि किसी भी जीन पूल की इंटीग्रिटी मेंटेन रखने के लिए, मतलब किसी भी जीन की, जीन पूल की इंटीग्रिटी मेंटेन रखने के लिए, इंटीग्रिटी मतलब उसमें ज्यादा बदलाव ना हो, दो चीजें चाहिए होती है। पहला कि उसे आइसोलेट होना चाहिए, मतलब पहला हमें कह रहे हैं इंपॉर्टेंट है, तो it is maintained by, it is maintained by a, a, ध्यान सुने, it is maintained by a, कैसे मेंटेन कर सकते हैं देखेंगे ध्यान से सब लोग। It is maintained by a हमारे पास है, आ, random meet, sorry isolation, Isolation of gene pool मतलब क्या हुआ, हम क्या करें, ध्यान सुने बेटा, आइसोलेशन ऑफ जीन पूल का मतलब होता है कि ये जीन पूल किसी और के साथ ज्यादा इंटरेक्ट ना करे। समझो इस चीज को, ये खुद आइसोलेट रहे। आइसोलेशन का यहां मेन मीनिंग क्या है कि ये क्या करे, ध्यान सुने बच्चे, आइसोलेशन का मीनिंग ये है कि ये औरों से एक तरीके से अलग रहे। मतलब देखो मैं एक चीज बताता हूं आपको, कोई भी स्पीशीज, कोई भी स्पीशीज दूसरी स्पीशीज से क्यों अलग है, क्योंकि वो आइसोलेटेड है जेनेटिकली। जैसे मैं आपको कहूं कि मान लो काऊ और dog, they are living in a same area but they are genetically isolated because they can not reproduce. तो हम यहां पर यह कहेंगे कि जीन पूल को बनाए रखने के लिए हम आइसोलेशन ऑफ जीन पूल, मतलब जीन पूल जो है should be genet, should be reproductive isolated, should be reproductively isolated. क्या होना चाहिए? रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड होना चाहिए। समझो इस बात को, क्लियर? तो हम यहां पर यह कह रहे हैं बेटा, हम यहां पर यह कह रहे हैं कि जीन पूल जो है उसको बनाए रखने के लिए, जैसे मैं ये कहता हूं कि काउ और dog is a different animal, different species है। काउ की अपनी, अ, जीन पूल की इंटीग्रिटी क्यों मेंटेन है? Because they can not reproduce with other animal. तो कहीं ना कहीं उससे उसकी इंटीग्रिटी बनी हुई है। इंटीग्रिटी का मतलब, इंटीग्रिटी मतलब होता है यार वो जीन पूल बना हुआ है, वो स्पीशीज एग्जिस्ट कर रही है। दूसरा क्या है, विद इन मेंबर रैंडम मीटिंग हो, within species of same, with in species क्या हो हमारे पास, रैंडम मीटिंग हो, रैंडम क्या हो, मीटिंग हो, तो उसे हम क्या बोलेंगे, उसे हम क्या बोलेंगे, उसे हम कहेंगे कि जीन पूल की इंटीग्रिटी मेंटेन रहती है। ठीक है, तो हमने यहां पर क्या बोला, सुनना ध्यान से। हमने यहां पर बोला कि जीन पूल की, ध्यान सुनेंगे, जीन पूल की इंटीग्रिटी का मतलब यहां पर आप जरा ऐसे समझो मैं क्या बोल रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं बेटा कि जीन पूल खुद को बनाए कैसे रख सकती है, सोचना ध्यान से। मतलब एक स्पीशीज खुद को कैसे जिंदा रख सकती है। पहला, वो किसी और स्पीशीज के साथ रिप्रोड्यूस ना हो, तो इसका मतलब उसका एक जीन पूल बना रहेगा। दूसरा, उनमें रिप्रोडक्शन अपने मेंबर में चलती रहे ताकि जीन्स पास होती रहे। तो हम ये समझते हैं कि जीन पूल बना रहे, किसी जीन पूल की एग्जिस्टेंस बनी रहे, उसके लिए दो चीजें चाहिए, एक रैंडम मीटिंग चाहिए और एक हमें चाहिए कि gene pool should be reproductively isolated with other gene pool. ये चीज समझो ध्यान से। अब हम क्या कहेंगे, हम ये कहेंगे बेटा कि हुआ क्या था, हम ये समझते हैं कि एक साइंटिस्ट है जो, सॉरी, एक, एक वर्क ऐसा है हार्डी वीनबर्ग का, जिन्होंने इंटीग्रिटी ऑफ जीन पूल पे बात की। मतलब कहीं ना कहीं उन्होंने ये बताया कि, अ, जीन पूल एग्जैक्टली कैसे, मतलब जो जीन पूल है वो इंटीग्रेट रहेगा या वो बना रहेगा, तो उससे एग्जैक्टली होगा क्या या क्या सिचुएशन है, वो किसने बताया, हार्डी वीनबर्ग ने। तो यहाँ से हम डील करेंगे हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम। तो जो मैं बता रहा हूं, पहले एक बार मैं समराइज कर रहा हूं जो मैंने बोला, ध्यान से सुनो मैंने क्या बोला। मैंने ये बोला बेटा अभी तक कि जीन पूल क्या होता है। जीन पूल किसी स्पीशीज को बिलोंग करता है। जीन पूल क्या करता है, किसी स्पीशीज को बिलोंग करता है। स्पीशीज को बिलोंग करने का क्या मतलब है, हमारे पास जो जीन पूल होता है, एक मिनट बेटा, जीन पूल जो होता है हमारे पास किसी स्पीशीज को बिलोंग करता है। स्पीशीज को बिलोंग करने का मीनिंग ये हुआ, आ, कि हर स्पीशीज का अपना अलग जीन पूल होता है। अब यहाँ पर हम ये भी कह रहे हैं, हम यहाँ पर ये भी कह रहे हैं कि अगर मुझे ये समझ आना चाहिए कि जीन पूल दो अलग-अलग स्पीशीज का अलग-अलग होता है। जीन पूल की इंटीग्रिटी का मतलब ये हुआ कि जीन पूल खुद को कैसे बनाए रख सकता है। पहला, किसी और स्पीशीज के मेंबर के साथ रिप्रोडक्शन ना हो और अपने स्पीशीज के मेंबर के साथ रैंडम मेटिंग चलती रहे। तो एक वर्क है हमारे पास जो इंटीग्रिटी ऑफ जीन पूल पर हुआ है, उसे हम कहते हैं Hardy Weinberg equilibrium. Hardy Weinberg equil, इक्, हम यहां पर एक वर्क की बात कर रहे हैं जिसका नाम है हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम, इसकी बात कर रहे हैं। क्या काम है ये, जरा समझो ध्यान से। क्या काम है बेटा ये, क्या है, ध्यान से सुनना। ये, ये जो हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम है ये एग्जैक्टली है क्या, ये क्या बताता है। ये हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम अगर आप देखो बुक में ऐसे ही दे रखा है, कुछ लोगों को लगता है कि यार ये पता नहीं क्यों दे रखा है। एक्चुअल में ये हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम जो है ना हमारे पास, ये कहीं ना कहीं इंटीग्रिटी ऑफ जीन पूल की बात करता है। ये इक्विलिब्रियम कहीं ना कहीं किसकी बात करता है बेटा, इंटीग्रिटी ऑफ जीन पूल की बात करता है। ठीक है, इंटीग्रिटी ऑफ जीन पूल की बात करता है। ये बताता है कि जीन पूल इंटीग्रेट रहता है। तो ये कैसे काम करता है, सुनना ध्यान से। मैं आपको सिंपल एग्जांपल देता हूं। मान लो आपके पास तीन मेंबर हैं, एक अल्फा है, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे बेटा, alpha one, alpha two, alpha three, ये तीनों सेम स्पीशीज के हैं। ये किसके हैं, सेम स्पीशीज के।
इन सेम स्पीशीज के मेंबर का कोई क्रोमोसोम लोकाई ले लो, मान लो ये क्रोमोसोम नंबर फिफ्टींथ है तीनों का, उस पे यहाँ पर जीन है कैपिटल ए और यहाँ स्मॉल ए है। तो ये क्या करता है, हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम क्या कहता है, ये कहता है कि जो एलील फ्रीक्वेंसी है, ध्यान सुनो ये क्या बोल रहा है, ये कह रहा है कि भाई अगर मेरे पास एक ही मेंबर के, एक ही स्पीशीज के मान लो बहुत सारे मेंबर हैं, वहाँ पर किसी पर्टिकुलर जीन लोकाई की अगर हम बात करें, उस पर एलील फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रहती है जनरेशन बाय जनरेशन। मतलब हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम क्लियर ये कहता है कि एलील फ्रीक्वेंसी ऑफ, ध्यान सुनेंगे, हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम क्लियरली ये कहता है कि अगर मैं किसी एक जीन लोकस की बात करूँ, ये जीन लोकाई है बेटा, किसी जीन लोकाई की बात करूँ तो वहाँ पर एलील फ्रीक्वेंसी, जैसे ये और ये है, allele frequency, allele frequency generation by generation constant रहती है, वो चेंज नहीं होती। उसे ये कह रहा है कि एक तरह का इक्विलिब्रियम है, जिसे हम जेनेटिक इक्विलिब्रियम कह रहे हैं। मतलब हम ये कह रहे हैं कि जीन पूल मेंटेन रहता है, उसे कोई डिस्टर्बेंस नहीं होती जनरेशन बाय जनरेशन, क्योंकि आप हमेशा याद रखो दोनों जीन को बराबर मौका मिलता है। तो हम इस चीज को ऐसे दिखा सकते हैं, मान लो आपके पास जनरेशन वन है, ये जनरेशन वन में मेरे पास मान लो एक इंडिविजुअल की बात करता हूँ, तो उस पे कैपिटल ए और स्मॉल ए है, ठीक है, क्लियर, ध्यान देना बेटा इस बात को। मान लो हम इस तरीके से सिंपल आपको बताते हैं, मान लो जनरेशन वन की बात करते हैं, तो जनरेशन वन में मेरे पास एक इंडिविजुअल है कैपिटल ए कैपिटल ए और एक है स्मॉल ए स्मॉल ए, ठीक है, जनरेशन वन में। तो अगर मैं कहूँ इसमें फ्रीक्वेंसी निकालो कैपिटल ए की, तो आप कैसे निकालोगे, मैं नेक्स्ट स्लाइड पे बताता हूँ इसको, आप जरा देखें ध्यान से मैं क्या बता रहा हूँ बेटा। देखो हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम कहीं ना कहीं एक जेनेटिक इक्विलिब्रियम की बात करता है, वो ये बोलता है, इसको समझेंगे हम, थोड़ा सा और स्लो रखते हैं। हम ये कह रहे हैं हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम एक जेनेटिक इक्विलिब्रियम की बात करता है। जेनेटिक इक्विलिब्रियम का मतलब एलील फ्रीक्वेंसी, एक लोकस की बात कर रहे हैं अभी सिर्फ, allele frequency generation by generation constant रहती है, बदलती नहीं है। मतलब वो कहीं ना कहीं कह रहा है कि जीन पूल इंटीग्रेट रहता है, बदलता नहीं है, ताकि स्पीशीज में ये पता चलता है Evolution नहीं हुआ है। असल में क्या है, हार्डी वीनबर्ग ये बात करता है कि जैसे मान लो मैं एक इंडिविजुअल, मैं एक, एक ये, ये एरिया ले लेता हूँ, यहाँ पर ये फर्स्ट जनरेशन के इंडिविजुअल हैं, फर्स्ट जनरेशन के इंडिविजुअल हैं, ठीक है। तो जहाँ पर कैपिटल ए कैपिटल ए है, ध्यान से सुनेंगे, कैपिटल ए कैपिटल ए है, क्लियर। उसके बाद हमारे पास क्या है, समझना इस बात को, क्लियर।
Clear? Capital A capital A है, स्मॉल ए स्मॉल ए है, ठीक है, फर्स्ट जनरेशन है ये। अब मैं क्या कर रहा हूं, ध्यान सुने बेटा, ये फर्स्ट जनरेशन है। सेकेंड जनरेशन में इनमें मान लो क्रॉस हो गया, तो आपके पास ये इंडिविजुअल आ गए। अब जरा ये देखो, कैपिटल ए की फ्रीक्वेंसी कैसे निकालोगे आप? टोटल एलील कितनी है? चार, तो कैपिटल ए है two upon four, small A कितनी है? टू अपॉन फोर। ऐसे ही यहां पे निकालो, कैपिटल ए कितनी है, टोटल एलील है आठ, काउंट कर लो, यहां चार मेंबर दिखा रहा हूं मैं, तो ये हो गई। और स्मॉल ए क्या हो गई? फोर अपॉन एट। ऐसे ही आप और आगे जाओ तो अगर इनकी सेल्फिंग भी कर दोगे तो सेल्फिंग करके ये चीज आ जाएगी आपके पास। आप देख लो, अगर आप सेल्फिंग कर दोगे तो ये चीज आ जाएगी, ठीक, ये चीज आ जाएगी। तो हमने यहां पर क्लियर करा, यहां पर, यहां पर बिल्कुल क्लियर कर दिया कि जो कैपिटल ए है वो कितने, आप देखो टोटल कितने इंडिविजुअल बना रखे हैं मैंने, ये यहां पे और बनाओ एक और। आप अगर ध्यान से देखो मैं क्या कहना चाह रहा हूं, मैं यहां पर ये कह रहा हूं बेटा, एलील फ्रीक्वेंसी, एलील फ्रीक्वेंसी हमारे पास कांस्टेंट है। कांस्टेंट होने का मतलब वो बदल नहीं रही है। क्यों नहीं बदल रही है? ये फर्स्ट जनरेशन है हमारे पास, ठीक है। यहां देखो कैपिटल ए कितने हैं, दो है, और स्मॉल ए कितने, दो। टोटल एलील ये रही, ये कितना है टोटल एलील यहां पर, और कैपिटल ए की फ्रीक्वेंसी कितनी आ गई, ये पॉइंट फाइव आ गई और ये भी पॉइंट फाइव आ गई। यहां देखो, यहां भी पॉइंट फाइव आ गई, यहां भी पॉइंट फाइव आ गई। टोटल एलील यहां पर एट है, टोटल एलील यहां पर कितनी है, एट। अब यहां देखो टोटल एलील कितनी है, टोटल मेंबर ही सिक्सटीन है, तो टोटल एलील थर्टी टू है, टोटल एलील यहां पर थर्टी टू है, ठीक। तो इसमें ये सिक्सटीन हो गई, ये कितनी हो गई, सिक्सटीन हो गई। तो मैं यहां पर सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा हूं, मैं यहां पर ये बताना चाह रहा हूं, हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम एक जेनेटिक इक्विलिब्रियम की बात करता है। वो ये कहता है कि किसी लोकस के लिए कोई भी एलील है, ठीक है, उनको बराबर मौका मिलता रहता है। तो जनरेशन बाय जनरेशन उनकी जो फ्रीक्वेंसी होती है, फ्रीक्वेंसी मतलब अकरेंस, फ्रीक्वेंसी होती है, वो कांस्टेंट रहती है। तो हम यहां पर ये लिखते हैं कि allele frequency, allele frequency, allele frequency is constant and equal to one. किसके बराबर है? इक्वल टू वन। क्लियर? किसके बराबर है? इक्वल टू वन। क्लियर? सही है? क्लियर?
ठीक है, क्लियर। तो एलील फ्रीक्वेंसी ध्यान से सुनेंगे बच्चे, एलील फ्रीक्वेंसी हमारे पास क्या है, कांस्टेंट है, कांस्टेंट है और इक्वल टू क्या है, वन है। ठीक है, इक्वल टू वन है। तो ये कह रहे हैं एलील फ्रीक्वेंसी और किसके, ओवर जनरेशन, मतलब अगर हम एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन पे जा रहे हैं तो हम ये कहेंगे कि एलील फ्रीक्वेंसी क्या है, कांस्टेंट है और वो इक्वल टू क्या है, वन है। वो इक्वल टू क्या है, वन है हमारे पास। क्लियर हो गई बात। उसे हम क्या बोल रहे हैं, हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम कह रहे हैं। तो हमने आपको सिंपल क्या समझाया, सुनना ध्यान से। हमने आपको ये समझाया है कि इंटीग्रिटी ऑफ जीन पूल का मतलब एलील जनरेशन बाय जनरेशन बनी रहे। अगर एलील की फ्रीक्वेंसीज बदलेंगी तो जीन पूल बदल जाएगा, हो सकता है नई स्पीशीज आ जाए। इंटीग्रिटी ऑफ जीन पूल को लेकर एक प्रिंसिपल आया था, Hardy Weinberg principle. Hardy Weinberg principle या इक्विलिब्रियम क्या बोलता है कि जो एलील फ्रीक्वेंसी है, एलील फ्रीक्वेंसी वो हमारे पास एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन बदलती नहीं है। जैसे यहां पर वैल्यू पॉइंट फाइव है तो अगली जनरेशन में ये सेकंड जनरेशन है, यहां पर भी वैल्यू क्या है, पॉइंट फाइव है, यहां पर भी वैल्यू क्या है, पॉइंट फाइव। लेकिन अगर कुछ ऐसा हो, ये वाला मेंबर, मान लो ये वाला मेंबर, ये वाले दोनों बाहर चले जाएं, किसी रीजन से बाहर चले जाएं, तो स्मॉल ए की फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी, तो हम कहेंगे जेनेटिक इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो जाएगा। तो आपको यहां से यह समझ आना चाहिए, आपको यहां से यह समझ आना चाहिए कि जो हार्डी वीनबर्ग था, जो हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम है, हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम है, वो कहीं ना कहीं किसकी बात करता है, टॉक अबाउट जेनेटिक इक्विलिब्रियम। किसकी बात करता है, एक जेनेटिक इक्विलिब्रियम की बात करता है। और वो एक ऐसा स्टेटस बताता है जीन पूल का, वो जीन पूल का एक ऐसा स्टेटस बताता है कि अभी Evolution नहीं हुआ, नो Evolution अकर्ड, अभी कोई Evolution हुआ नहीं है जीन पूल में। क्लियर, कोई ऐसा Evolution नहीं हुआ, उस स्टेटस की बात करता है, क्योंकि वो स्टेटस एक ऐसा स्टेटस है कि अभी Evolution हुआ नहीं है। और हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम जो है वो ये कहता है कि कैपिटल ए जो कि एक एलील है, स्मॉल ए एक एलील है, दोनों की सेम लोकाई है, कह रहा है कि इनका सम वन के बराबर आएगा, पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव, ये वन के बराबर आएगा। अगर किसी रीजन से इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाए, 0.7 हो जाए और ये 0.3 हो जाए, इसका मतलब है हमारे पास जेनेटिक इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो गया। अगर जेनेटिक इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हुआ है तो हम कहेंगे हमारे पास Evolution हुआ है। तो कहीं ना कहीं Evolution होने का मतलब नई स्पीशीज बनाने की डायरेक्शन में गए हैं। तो हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम क्या बोलता है? ये बोल रहा है बेटा कि हमारे पास किसी भी एलील की फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रहती है और वन के बराबर होती है। अगर ये फ्रीक्वेंसी बदलेगी, कितनी बदलेगी, मान लो ये पॉइंट सेवन हो जाए और ये पॉइंट थ्री हो जाए, इसका मीनिंग ये है, इसका मीनिंग ये है कि कहीं ना कहीं हमारे पास क्या हो रहा है, Evolution हो रहा है। Evolution होने का मतलब कहीं ना कहीं बदलाव हो रहा है, चेंजेस आ रहे हैं, चेंजेस आ रहे हैं। अगर ये वैल्यू ये है रहे तो इसका मतलब जीन पूल ने अपनी इंटीग्रिटी मेंटेन रखी। मतलब मैं आपको सिंपल ये कह रहा हूं कि capital A plus small A, ये अगर 0.5 और 0.5 है और ये 1 है सम, तो इसका मतलब these alleles are in genetic equilibrium. किसमें है ये? जेनेटिक इक्विलिब्रियम में है। इसका मतलब अभी हमारे पास कोई Evolution नहीं हुआ है। क्लियर? इसका मतलब ये हुआ है नो Evolution अकर्ड, कोई Evolution नहीं हुआ है। ठीक है, ये चीज समझो ध्यान से बेटा। इसका मतलब ये है कि हमारे पास कोई Evolution नहीं हुआ है अगर ये इक्विलिब्रियम मेंटेन है। Clear? This equilibrium is maintain, इसका मतलब Evolution नहीं हुआ है। और अगर ये इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो जाए, this equilibrium is disturb, is disturb, मतलब ऐसा हो जाए कि ए की वैल्यू 0.8 हो जाए और स्मॉल ए की वैल्यू 0.2 हो जाए, 1 तो आएगा ही। तो इसका मतलब ये है कि सम Evolution अकर्ड, और इतना ज्यादा Evolution हो जाए, हो सकता है नई स्पीशीज भी आ सकती हैं। क्लियर? सही है। और इसका मतलब ये हो गया वो जेनेटिक इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो गया। तो जेनेटिक इक्विलिब्रियम, तो अब यहां से बेटा क्या पूछेगा, सबसे पहले ये पूछेगा कि किन कंडीशंस में वो जेनेटिक इक्विलिब्रियम मेंटेन रहता है, क्या चीजें हैं हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम को मेंटेन रखने के लिए। जब भी आप कोई जेनेटिक इक्विलिब्रियम की बात करते हैं तो उसके लिए क्या कंडीशंस हैं, क्या चीजें हैं जो जेनेटिक इक्विलिब्रियम को मेंटेन रखती हैं। तो हम यहां पर यह बोलते हैं कि टू मेंटेन जेनेटिक इक्विलिब्रियम हमें ये चाहिए, to maintain genetic equilibrium We require, ध्यान से सुनो, जेनेटिक इक्विलिब्रियम को मेंटेन करने के लिए हमें क्या चाहिए, सुनना ध्यान से। मतलब मैं ये चाह रहा हूं कि हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम मेंटेन रहे, उसके लिए मुझे क्या चाहिए। पहला, पहली कंडीशन, मान लो ये मैंने लिख दिया, देख रहे हो, ये मैंने ऐसे ही रैंडमली अभी एक ही लोकाई के लिए लिखा है, ठीक है, इस तरीके से मैंने लिख दिया, ठीक है, क्लियर। तो मैं कह रहा हूं ये, ये इक्विलिब्रियम मेंटेन रहे, देखो मैं ऐसे लिख रहा हूं, ध्यान सुनो, अगर मैं सिंगल ए लिख रहा हूं तो इसका मतलब एलील है, अगर मैं दो ए लिख रहा हूं तो इसका मतलब इंडिविजुअल है, क्योंकि इंडिविजुअल में दो एलील होती है, टू एलील होती है ना। तो हम ये कह रहे हैं कि इक्विलिब्रियम ऐसे मेंटेन रहेगा, ये इंडिविजुअल एक है, ये एक इंडिविजुअल है, ये अदर इंडिविजुअल है। आप देखो तो हम कहीं ना कहीं क्या कर रहे हैं, एलील फ्रीक्वेंसी कह रहे हैं कांस्टेंट है अभी पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव आएगी दोनों, ठीक है। तो उसके लिए क्या क्या होना चाहिए, ए कंडीशन क्या होनी चाहिए, पहला लार्ज पॉपुलेशन साइज, क्योंकि बहुत छोटी पॉपुलेशन में स्लाइट फ्लक्चुएशन से वेरिएशन आ जाएगी। तो मुझे क्या चाहिए, लार्ज पॉपुलेशन साइज, मतलब स्मॉल पॉपुलेशन, स्मॉल पॉपुलेशन में slight fluctuation can disturb equilibrium. क्या कर सकता है, डिस्टर्ब कर सकता है इक्विलिब्रियम को। बेटा इसके न्यूमेरिकल वाला पार्ट में भी कराऊंगा, पर पहले मैं इसको वैसे समझा रहा हूं। तो मुझे क्वेश्चन आएगा हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम कब डिस्टर्ब नहीं होता, अगर मेरे पास पॉपुलेशन लार्ज साइज की है। दूसरा, दूसरा मेरे पास कोई बैरियर नहीं होना चाहिए, रैंडम मेटिंग होनी चाहिए। रैंडम मेटिंग से क्या होगा, each allele get equal chance, ठीक है। रैंडम मेटिंग से क्या होगा, each allele get equal chance, हर एक एलील को क्या मिलेगा, इक्वल चांस मिलेगा। उसे हम क्या कहेंगे, रैंडम मेटिंग कहेंगे। रैंडम मेटिंग का मतलब है हर एक एलील को इक्वल चांस मिलेगा, ठीक है। तो हमने सबसे पहले क्या बोला, हमने कहा सबसे पहले लार्ज पॉपुलेशन होगी। दूसरा हमने क्या बोला, रैंडम मेटिंग। दूसरा हमने क्या बोला, रैंडम मेटिंग होगी। तीसरा बेटा हमारे पास सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होना चाहिए, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन चाहिए, तभी गैमेट बनेंगे, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट टाइप की चीज होगी। मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा तो हम कहेंगे ना सेग्रीगेशन लगेगा, दोनों एलील को बराबर मौका मिलेगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। या आप ये भी कह सकते हो बाई पेरेंटल रिप्रोडक्शन होना चाहिए, बाईसेक्सुअल ऑर्गेनिज्म नहीं, यूनिसेक्सुअल, तो बाई पेरेंटल रिप्रोडक्शन। तो ये कुछ कंडीशंस हैं जिनके through Hardy Weinberg equilibrium maintain रहता है। अब मुझे एक चीज बतानी है आपको, मान लो ये मेंबर बाहर चला जाए तो इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो जाएगा, Evolution हो जाएगा। तो कुछ ऐसी फोर्सेस होती हैं जो इस इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब करती हैं। अगर वो डिस्टर्ब कर रही हैं तो कहीं ना कहीं जीन पूल की इंटीग्रिटी डिस्टर्ब हो रही है, और अगर जीन पूल की इंटीग्रिटी डिस्टर्ब हो रही है तो कहीं ना कहीं नई स्पीशीज के Evolution की तरफ जा रहे हैं। तो मैं आपको यहाँ पे क्लियर बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनिए बेटा, मैं यहाँ पर आपको क्लियर बोल रहा हूँ। देखो ये हार्डी वाइनबर्ग के लिए मैंने आपके लिए रखा था दिखाने के लिए, देख लो मैं क्या कहना चाहता हूँ। देखो ये कह रहा है कैपिटल पी को कैपिटल बी के बराबर रख रहा है क्यू को, तो कह रहा है ये फर्स्ट मान लो जनरेशन है यहाँ पे, देखो इधर ये फर्स्ट जनरेशन में अगर हम बात कर रहे हैं तो हम अगर कहें मान लो इसके बीच में मुझे क्रॉस कराना हो, कैपिटल बी कैपिटल बी को क्रॉस करा रहे हैं स्मॉल बी स्मॉल बी से, तो यहाँ भी फ्रीक्वेंसी क्या आएगी कैपिटल बी की two by four, small B की टू बाई फोर। और अगर एफ टू में देखो आप, एफ टू में देखो तो आपके पास फ्रीक्वेंसी ये दो बार लिखेंगे, फ्रीक्वेंसी क्या आएगी कैपिटल बी की, तो कैपिटल बी की फ्रीक्वेंसी क्या आएगी टू बाई कितना आ जाएगा बेटा, अगर ये मैं आठ एलील हो गई ना टोटल तो फोर बाई एट आ जाएगी, इसमें भी फोर बाई एट आ जाएगी। तो मेरा पॉइंट ये है आपको समझाने का, यहाँ पे बेसिकली समझाने का मेन पॉइंट ये है कि आप जनरेशन वाइज जब मूव करोगे ना तो आपको एलील फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रहती है, क्योंकि गैमेट्स को बराबर मौका मिलता है। अनटिल कुछ आप ऐसा ना कर रहे हो उस पर एवोल्यूशनरी फोर्स ना काम कर रही हो। जैसे अगर मैं सिंपल आपको दिखाऊं, ये इसने क्या किया है यहाँ पर, यहाँ पर इसने तो ये दिखाया है कि हम कैपिटल पी और ये जो क्यू है ना, ये तो इंडिविजुअल एलील है। आप देखो हमने क्या लिखा था पीछे, हम ये कह रहे हैं कि जो पी है वो एलील है, तो एलील को मैं किससे दिखा रहा हूं, मान लो कैपिटल बी से लिख रहा हूं या कैपिटल ए से लिख सकता हूं, ठीक है। मान लो कैपिटल पी की बात कर, इसकी बात कर रहे हैं स्मॉल पी की, स्मॉल क्यू भी क्या है, एलील है, सेम लोकाई है, स्मॉल बी से लिख रहे हैं। लेकिन अगर मैं पी स्क्वायर लिख रहा हूं तो इसका मतलब क्या है, ये दो कैपिटल बी लिख सकते हो, दो एलील है ना ये, ठीक है। तो ये इंडिविजुअल होगी ना, जब भी आप दो एलील लिखोगे तो इंडिविजुअल होगा, तो ये इंडिविजुअल दिखा रहा है, ये क्या दिखा रहा है, इंडिविजुअल। अगर मैं एक प्रॉपर क्रॉस बनाऊं, जैसे मेंडल का क्रॉस बनाते हैं, तो देखो मैं कैसे बनाऊंगा, मैं क्रॉस ऐसे बनाऊंगा, कैपिटल बी कैपिटल बी को क्रॉस कराया स्मॉल बी स्मॉल बी से, ये दोनों इंडिविजुअल है। इसमें कैपिटल बी की frequency two by four point five, small B की टू बाई फोर। अब जाओ एफ वन में आ जाओ, तो ये इंडिविजुअल आते हैं, तो इसमें बाई कैपिटल बी कितना लिखोगे, one by two, small B one by two. अगर इसकी अगली जनरेशन, ये एफ वन थी, एफ टू आ जाओ, तो एफ टू में तुम्हारे पास ये आ जाएगा, अब देखो जरा, कैपिटल बी कितना आएगा? Four by eight, small B कितना आएगा? Four by eight. तो ये आपको दिखना चाहिए कि किस तरीके से ये हो रहा है, ठीक है, किस तरीके से ये हो रहा है, आ, आपको इस चीज को समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो किस तरीके से ये हो रहा है ये दिखना चाहिए। तो देखो यहां भी पॉइंट फाइव आ रही है, यहां भी पॉइंट फाइव आ रही है, यहां भी पॉइंट फाइव आ रही है। तो हार्डी वीनबर्ग ये कहता है कि एलील फ्रीक्वेंसी नहीं बदलती जनरेशन बाय जनरेशन, वो कांस्टेंट रहती है। बदलेगी तब जब कोई इस जेनेटिक इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब करेगा। तो हम यहां पर सिंपल ये समझ रहे हैं, एक चीज रुकेंगे हम यहां पर बेटा, सिंपल कुछ चीजें समझ रहे हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखो क्या है वो, देखो मैं क्या चीजें बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। देखो सिंपल हम क्या चीजें समझ रहे हैं, ध्यान से देखना बेटा जो मैं आपको बताऊंगा। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ, ये, ये समरी है सारी। जीन पूल क्या होता है? वन स्पीशीज का होता है, ठीक। अगर ये एक स्पीशीज का है तो ये बाकी दूसरी स्पीशीज से अलग होना चाहिए। Since it is of one species it should maintain integrity. क्या मेंटेन करनी चाहिए? इंटीग्रिटी मेंटेन करनी चाहिए। इंटीग्रिटी क्या होता है? इंटीग्रिटी का क्या मतलब है बेटा? इंटीग्रिटी का मतलब खुद को मेंटेन रखना है। इट इज डन बाय, कैसे? डन बाय रैंडम मेटिंग। पर रैंडम मेटिंग कहां, कौन सी? विद इन स्पीशीज, अपनी स्पीशीज में, विद इन जीन पूल कह रहे हैं basically, and not mate with other species, जिसे हम कह रहे हैं जेनेटिक आइसोलेशन, इसकी बात कह रहे हैं। फिर कौन आया? Hardy Weinberg. Hardy Weinberg ने एक जेनेटिक इक्विलिब्रियम की बात की, टॉक अबाउट जेनेटिक इक्विलिब्रियम। एक ऐसा इक्विलिब्रियम जो क्या करता है, जीन पूल की इंटीग्रिटी मेंटेन रखता है, to maintain integrity of gene pool.
ये है, ये कहता है हार्डी वीनबर्ग। उसके लिए क्या कंडीशन चाहिए? अगर आपको जीन पूल की इंटीग्रिटी या जेनेटिक इक्विलिब्रियम रखना है, ऐसी ही कंडीशन। पहला रैंडम मेटिंग, यहां भी लिख देते हैं। तो ये वाली बात एनसीईआरटी में नहीं है, एनसीईआरटी इस बात को इसके थ्रू बता रहा है। दूसरा large population size, population size large चाहिए। तीसरा इंडिविजुअल सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से बना हुआ होना चाहिए, और बाई पेरेंटल होगा तो अच्छा होगा। क्या होगा? बाई पेरेंटल होगा तो बढ़िया है। ये कंडीशन है। अब अगर मैं इंटीग्रिटी डिस्टर्ब करता हूं, if we disturb equilibrium, this means, this means gene pool get disturb, और उससे नई स्पीशीज आ सकती हैं, न्यू स्पीशीज कैन इवॉल्व। तो आपको यह समझ आना चाहिए कि जो हार्डी वीनबर्ग का जेनेटिक इक्विलिब्रियम है, मतलब जो हार्डी वीनबर्ग बात कर रहे हैं कि एक तरीके का एलील फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रहती है, इक्विलिब्रियम है, जिसे हम जेनेटिक इक्विलिब्रियम की बात कह रहे हैं। हम ये कह रहे हैं कि एलील फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रहती है। उस केस में, उस केस में सुनना ध्यान से, हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम जो है if constant, तो इसका मतलब हमारे पास क्या है, एक तरीके से जीन पूल बना हुआ है, जीन पूल की क्या है, इंटीग्रिटी मेंटेन है। और अगर ये, ये इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हुआ, इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब, इसका मतलब Evolution हो रहा है, Evolution can occur. इसका मतलब वो स्पीशीज में कुछ नई स्पीशीज बनने की तरफ Evolution हो रहा है। तो there are some forces which can disturb this equilibrium. मतलब हम यहां लिखेंगे सम फोर्सेस और सम रीजन, ठीक है। तो ये फोर्सेस कौन सी हैं? एवोल्यूशनरी फोर्सेस हैं, यही Evolution कराती हैं। Responsible for disturbance of this equilibrium. कौन सी ऐसी फोर्सेस हैं आपकी एनसीईआरटी बताती है। उसमें सबसे पहली फोर्स है म्यूटेशन। मान लो कैपिटल ए में म्यूटेट होके स्मॉल are बन जाए, वो अलग एलील बन जाए, तो एक एलील कम हो जाएगी, तो म्यूटेशन एक रीजन, रीजन हो सकता है। दूसरा रीजन हो सकता है नेचुरल सिलेक्शन। तीसरा रीजन हो सकता है gene flow. Fourth reason genetic drift. Fifth reason हम लिखते हैं रिकॉम्बिनेशन। इन पे डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। पहला रीजन म्यूटेशन, दूसरा रीजन नेचुरल सिलेक्शन, है ना। तो म्यूटेशन तो बिल्कुल एक, एक तरीके से आपको समझ आया। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास सम एवोल्यूशनरी फोर्सेस हैं, फोर्सेस और some reason which can disturb. देखो अगर मेरे से कोई पूछे कि हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम मेंटेन होना अच्छी बात है, मैं कहूँगा हाँ, फॉर इंटीग्रिटी ऑफ स्पीशीज। पर अगर उसमें डिस्टर्बेंस नहीं होगी तो नई जीन भी, नया स्पीशीज भी इवॉल्व नहीं होगा। तो वो भी जरूरी है कि डिस्टर्बेंस हो, पर कितनी हो कैसी हो वो देख लेते हैं, ठीक है। Which disturb Hardy Weinberg equilibrium, ठीक है। तो कौन सी ऐसी स्पीशीज हैं जो हार्डी वीनबर्ग सॉरी ऐसी वो हैं जो हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब कर सकती हैं, क्लियर? वो हम देख रहे हैं बेटा, वो हम देख रहे हैं, क्लियर है, वो हम देख रहे हैं, ठीक। तो कौन सा ऐसा है एवोल्यूशनरी फोर्सेस हैं या रीजन है which can disturb Hardy Weinberg equilibrium, उसके लिए हम बात कर रहे हैं। सबसे पहला जो एवोल्यूशनरी फोर्सेस की हमने बात की या रीजन बताए, कौन से ऐसे रीजन है, उसमें सबसे पहला हमने बोला म्यूटेशन। तो म्यूटेशन मैं आपको सिंपल दिखाता हूं। देखो मान लो ये आपके पास है कैपिटल ए, मान लो एलील है चार और स्मॉल ए चार है इस जीन पूल में, एक लोकाई की बात कर रहे हैं। म्यूटेशन से ये कैपिटल ए जो है मान लो, और ये दो में म्यूटेशन या हो गई हो, ये कैपिटल आर बन गया हो या ये, ये कैपिटल आर कुछ बन गया, तो ये दो कम हो गए ना, ये डिक्रीज हो गए, हट गए ये। तो अब देखो कितने बच गए, टोटल सिक्स बच गए। सिक्स में से ये कितने हैं, फोर अपॉन सिक्स हो गए स्मॉल ए, और उसके हिसाब से टू अपॉन सिक्स हो गए हमारे पास कैपिटल ए। तो एक तरीके से इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो गया ना। तो म्यूटेशन क्या करता है बेटा, म्यूटेशन क्या करेगा? It can it can disturb equilibrium और होता भी है ये। जो 0.5 प्लस 0.5 ये वैल्यूज़ थी, ये वाली डिस्टर्ब हो जाएगी, ये चेंज हो जाएगी। हो सकता है यहाँ पर ये निकाल लो आप, है ना, फोर बाई सिक्स और टू बाई सिक्स करके वन बाई थ्री आ रहा है, तो मान लो ये पॉइंट थ्री, ये ये कितना आ गया, मान लो ये पॉइंट थ्री आ गया आपका, थ्री थ्री आ गया, ये पॉइंट सिक्स सेवन आ गया, ऐसे करके चला गया, ये ये वन हो गया। तो मतलब कहीं ना कहीं यहाँ से ये डिस्टर्ब होके यहाँ आ गया, समझ रहे हैं, एलील फ्रीक्वेंसी चेंज हो गई। सेकंड हमारे पास है बेटा नेचुरल सिलेक्शन, और उससे पहले हम आपको जेनेटिक ड्रिफ्ट बता रहे हैं, ठीक है, या जीन फ्लो बताते हैं पहले। जीन फ्लो देखो क्या होता है, देखो जीन फ्लो क्या होता है, ध्यान से सुनना। जीन फ्लो के लिए ये एक डायग्राम है, this is gene flow. आप देखो, this is one gene pool, ये एक जीन पूल है आपके सामने, ठीक, ये दूसरा जीन पूल है, ये अनदर जीन पूल है। आप देख रहे हो जीन फ्लो का क्या मतलब है? जीन पूल एक ये है, ये जीन पूल, दो जीन पूल है, है ना, ये जीन पूल वन है, ये जीन पूल टू है। अगर कोई मेंबर यहाँ से यहाँ चला गया, ये मेंबर चला गया और यहाँ जाके ये रिप्रोड्यूस करे, तो यहाँ वाली जीन यहाँ इंट्रोड्यूस कर देगा। एक चीज समझना ध्यान से, जीन फ्लो वर्ड जो होता है ना, जीन फ्लो वर्ड का मतलब ये होता है कि हमारे पास इंडिविजुअल जो है, individual of one gene pool move to, move to क्या कर जाए, move to another gene pool, अगर किसी दूसरे जीन पूल में चला जाए, ठीक है, क्लियर। अब ध्यान से सुनना क्या होगा, उससे क्या होगा, अगर वो दूसरे उसमें चला जाए तो कुछ ऐसा होने वाला है। देखो इधर ध्यान देना, ये मान लो ये वाला, ये वाला individual capital A small A है, ये कैपिटल ए स्मॉल ए है, ये स्मॉल ए स्मॉल ए है, ये वाला, ये स्मॉल ए स्मॉल ए है, ये मान लेते हैं कैपिटल ए कैपिटल ए था, ये कैपिटल ए कैपिटल ए था, तो जो गया वहाँ पर वो हमारे पास कैपिटल ए कैपिटल ए उधर चला गया। तो मेरा पॉइंट यहाँ पर यह है कि इस वाले जीन पूल में से कैपिटल ए कैपिटल ए कम हो गया ना, तो कहीं ना कहीं जेनेटिक इक्विलिब्रियम क्या हो गया, डिस्टर्ब हो गया। तो जीन फ्लो का क्या मतलब होता है, अगर आपको मैं प्रॉपरली समझाऊं इस बात को, जीन फ्लो का क्या मतलब हम निकालेंगे।
जीन फ्लो का हम क्या मीनिंग निकालते हैं कि individual of one gene pool move to another gene pool. यहाँ से इस जीन पूल में से अगर मैं किसी इंडिविजुअल को बाहर ले जाता हूँ, उसे हम जीन फ्लो कहते हैं। उससे वो पर्टिकुलर एलील यहाँ डिक्रीज कर जाएगी, वो पर्टिकुलर एलील क्या होगी, यहाँ पर क्या होगी, डिक्रीज कर जाएगी। तो उसे हमने क्या बोला, इधर मूव कर गया, बाहर चला गया, उसे हमने क्या बोला, जीन फ्लो बोल दिया। तो जीन फ्लो आप देखो मैं कैसे लिख रहा हूँ, कैपिटल ए कैपिटल ए है, कैपिटल ए कैपिटल ए, तो ये कैपिटल ए कैपिटल ए बाहर आ गया, उस पॉपुलेशन से बाहर चला गया, ठीक है, क्लियर। आप देखो पहले इक्विलिब्रियम था, आप देखेंगे पहले इक्विलिब्रियम था इसके जाने से पहले, फिर वो जेनेटिक इक्विलिब्रियम क्या हो गया, डिस्टर्ब हो गया। एक्चुअल में क्या होता है, आप याद रखना बच्चे, जीन फ्लो जो होता है ना, जीन फ्लो, जीन फ्लो का मतलब होता है वो इंडिविजुअल बाहर चला गया, अगर उसने जाकर वहाँ रिप्रोड्यूस कर दिया तो एक तरीके से उसने इस जीन पूल की जीन वहाँ भी ले गया। जीन पूल से जीन फ्लो जो होगा उससे कई बार क्या होता है, दो स्पीशीज बनने वाली होती है तो नहीं भी बनती। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। देखो मान लो ये हम देख रहे हैं, ध्यान से समझना, इसका बाहर जाना जीन फ्लो है, यहाँ तो वो कम हो गया, लेकिन अगर मैं आपको बताऊँ कि अगर कंटिन्यूअस जीन फ्लो होता रहेगा तो ये दो आइसोलेटेड पॉपुलेशन, दो अलग-अलग पॉपुलेशन में इवॉल्व ना होकर एक सिंगल एवरेज पॉपुलेशन दे देगी। ये वो एग्जांपल है, आप एक चीज समझो ध्यान से, मैं आपको क्या बता रहा हूँ कि how this genetic equilibrium can be disturb. This genetic equilibrium can be disturb if any member, any member with some gene move out from that population. इस पॉपुलेशन से कोई मेंबर बाहर चला जाए, that is gene flow. लेकिन हम ये समझ रहे हैं कि अगर दो आइसोलेटेड पॉपुलेशन में लगातार जीन फ्लो होता रहे तो उनसे मेरे पास एक ऐसी एवरेज पॉपुलेशन बन जाएगी जिसमें दोनों के फीचर होंगे, फिर ये दो अलग-अलग क्या है, पॉपुलेशन नहीं होगी। तो आपको ये भी समझ आना चाहिए कि दो आइसोलेटेड पॉपुलेशन में अगर लगातार जीन फ्लो होता रहेगा, और एक चीज और भी समझ आना चाहिए, ये मेंबर यहाँ जाके रिप्रोड्यूस भी करे तभी वो उस पॉपुलेशन में जीन इंट्रोड्यूस करेगा। अगर ये इसमें रिप्रोड्यूस करें, ये इसके साथ रिप्रोड्यूस करें, तो हम कहेंगे इनका जीन पूल अलग तो हो गया लेकिन इनडायरेक्टली जुड़ा भी हुआ है। तो मैं इस चीज को ऐसे बता रहा हूं बेटा, ध्यान से सुनो, नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया, ठीक है, दोनों के लोगों में फीचर्स डिफरेंट है, ठीक है। अब हम यहाँ पर ये कह रहे हैं कि अगर, अगर नॉर्थ और साउथ के लोगों में रैंडम मैरिज, मैरिज होती रहे तो कहीं ना कहीं उनका जीन पूल आपस में जुड़ा रहेगा, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ रही है। तो उसे हम कह रहे हैं कि एक तरीके से वो जीन फ्लो हो रहा है दोनों पॉपुलेशन में।
ठीक है, तो वो कभी भी दो अलग-अलग ह्यूमन स्पीशीज में इवॉल्व नहीं हो सकते। लेकिन अगर वो कंप्लीटली अलग हो जाए, उनके बीच में मैरिजेस रुक जाएँ, then they can become a different population, different isolated population की फॉर्म में इवॉल्व हो सकते हैं। हमने ये सोचना है ऐसे। तो ये आपको समझ आनी चाहिए जो मैंने ये बात बताई। आपको अपने दिमाग में ये रखना है कि जीन फ्लो एक्चुअल में क्या होता है, कोई इंडिविजुअल बाहर चला जाए, लेकिन अगर दो आइसोलेटेड पॉपुलेशन में जीन फ्लो होता रहेगा तो वो कभी भी दो अलग-अलग स्पीशीज में इवॉल्व नहीं हो सकती। इसका मीनिंग ये है, मैं ये कह रहा हूँ कि ये दो आइसोलेटेड पॉपुलेशन है, इनमें अगर जीन फ्लो होता रहा आपस में, ऐसे जीन फ्लो होता रहा, तो मेरे पास क्या होगा, एक एवरेज जीन पूल आ जाएगा, एवरेज जीन पूल आ जाएगा। तो हम यहाँ पर ये कह रहे हैं, if, if in two isolated population regular gene flow occur, occur, it will not allow, it will not allow them to evolve into new population. नई पॉपुलेशन में इवॉल्व होने नहीं देगा। ये है हमारे पास जीन फ्लो, ठीक है। जीन फ्लो क्या है समझना ध्यान से। जीन फ्लो का सिंपल मीनिंग है कोई इंडिविजुअल बाहर चला जाए, लेकिन दो आइसोलेटेड पॉपुलेशन में अगर जीन फ्लो होता है और जो मेंबर वहाँ जाता है अगर वो रिप्रोडक्शन करता है तो अपनी प्रोजेनी के थ्रू वो नई जीन वहाँ इंट्रोड्यूस करता रहेगा। तो इनमें जो बदलाव हुए हैं दोनों पॉपुलेशन में, वो दोनों के बदलाव एक दूसरे में आ जाएँगे, उससे कभी भी नई पॉपुलेशन इवॉल्व नहीं, नई स्पीशीज इवॉल्व नहीं होगी। तो in two isolated population random gene flow not allow to evolve in a two different species. तो स्पीशिएशन के लिए दो पॉपुलेशन में रैंडम जीन फ्लो नहीं होना चाहिए, पर जीन फ्लो की वजह से जेनेटिक इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो सकता है, ये बात ट्रू है, ठीक है, क्लियर, यहाँ तक समझ में आ गया। अब हम बात करने वाले हैं बेटा जेनेटिक ड्रिफ्ट की। ये बहुत इंपॉर्टेंट है जेनेटिक ड्रिफ्ट, इसको हम समझ रहे हैं, ठीक है, क्लियर। जेनेटिक ड्रिफ्ट को हम समझ रहे हैं बेटा, ठीक है, ध्यान से सुनना जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या है। एक्चुअल में जेनेटिक ड्रिफ्ट से ही सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं इस टॉपिक से, जेनेटिक ड्रिफ्ट और एक टॉपिक और है वो बता रहा हूं आपको। जेनेटिक ड्रिफ्ट को एक साइंटिस्ट ने, अमेरिकन साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया था, उसे कहते हैं सीवॉल राइट इफेक्ट।
है ना, इस साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया था। सी वॉल राइट इफेक्ट कहते हैं जेनेटिक ड्रिफ्ट को, ठीक है। जेनेटिक ड्रिफ्ट होता क्या है, सुनना ध्यान से, मैं आपसे एक चीज समझता हूं, ध्यान से सुनना अगर आपको मेरी बात समझ में आए। आ, एक पॉपुलेशन है पाँच लाख लोगों की, ठीक है, उनमें से किसी पाँच में कोई नया फीचर है तो पाँच लाख में पाँच की कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। होता यह है, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं, जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या होता है, किसी छोटी पॉपुलेशन में अचानक से बहुत ज्यादा बदलाव आ जाए। मतलब मैं ये कह रहा हूं कि आपके पास दो तरह की पॉपुलेशन है, जरा एक बार बनाते हैं, आपको जेनेटिक ड्रिफ्ट समझाते हैं एग्जैक्टली है क्या, समझने की कोशिश करना। ये एक बड़ी पॉपुलेशन है, ठीक है, इसमें मैं एलील्स बनाने की कोशिश करता हूं। देखो एक एलील बनाई मैंने ऐसे, ये मान लो एलील्स है, अलग अलग एलील बना रहा हूं, ध्यान से देखना बेटा। ये ये डॉट्स जो हैं ये मान लो इंडिविजुअल शो कर रहे हैं एलील के साथ, ये डॉट्स, ठीक है। तो ये मैंने डॉट्स जो बनाई ये एलील है, अलग अलग एलील है, ठीक, अलग अलग एलील है, ठीक है। मैंने एक एक पॉपुलेशन बना दी है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि किसी बड़ी पॉपुलेशन में अगर मैं किसी इस एक को हटा दूं तो उतना फर्क नहीं पड़ेगा, समझो इस बात को। जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या होता है, किसी छोटी पॉपुलेशन में, छोटी पॉपुलेशन में एलील फ्रीक्वेंसी में आया हुआ बड़ा बदलाव, मतलब अगर किसी छोटी पॉपुलेशन में एलील फ्रीक्वेंसी में आए हुए बड़े बदलाव को, बड़े चेंज को हम क्या बोलते हैं, जेनेटिक ड्रिफ्ट बोलते हैं। जेनेटिक ड्रिफ्ट के दो रीजन है, फाउंडर इफेक्ट और बॉटलनेक इफेक्ट, उसको हम देख रहे हैं। पर आप एक चीज समझो, जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या होता है, समझना इस बात को। ये मेरे पास लार्ज पॉपुलेशन है, सुन लो ध्यान से, ये मेरे पास लार्ज पॉपुलेशन है। तो लार्ज पॉपुलेशन में अगर मेरे पास स्मॉल फ्लक्चुएशंस होती हैं तो उसका उतना इफेक्ट नहीं पड़ता। स्मॉल फ्लक्चुएशंस का नॉट मच इफेक्ट। लेकिन जेनेटिक ड्रिफ्ट का मतलब क्या होगा, किसी छोटी पॉपुलेशन में, ध्यान से सुनेंगे, याद रखना जेनेटिक ड्रिफ्ट स्मॉल पॉपुलेशन में होता है। In small population, in small population change in allele frequency जो ऐसे ही रैंडम हो गई, which is directionless, और मे बी नॉन एडप्टिव। ऐसा भी हो सकता है वो नॉन एडेप्टिव हो। ये लाइनें बस दिमाग में बिठाओ कि छोटी पॉपुलेशन में अचानक से जो बड़े बदलाव होते हैं, मैं आपको एक एक सिंपल सा एग्जांपल बताता हूँ। दस लोग हैं, ठीक है, दस लोग हैं, दस लोग में से चार हटा दो तो आपको लगेगा फोर्टी परसेंट चेंज हो गया पॉपुलेशन में, ठीक है। लेकिन यहाँ एक लाख लोग हैं, चार को हटाओगे तो उतना चेंज नहीं दिखेगा। तो जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या होता है? रैंडम हुआ हुआ चेंज छोटी पॉपुलेशन में, और वो चेंज क्या सा होता है? डायरेक्शनलेस होता है और नॉन एडप्टिव होता है। एक एग्जांपल देखो मैं आपको, जेनेटिक ड्रिफ्ट के दो रीजन होते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनना बेटा। दो रीजन है किसके? Two reason of genetic drift. Genetic drift के दो रीजन है। सबसे पहला रीजन है जिसे हम कहते हैं bottleneck effect. Bottleneck effect आपको समझाता हूं एक डायग्राम से। एक डायग्राम है हमारे पास, ये बॉटल नेक इफेक्ट है, ध्यान से सुनना बेटा, इसे बॉटल नेक इफेक्ट कह रहे हैं। ऐसा नहीं कि मुझे बॉटल ही बनानी है, मेरी मेरी बात सुनना ध्यान से। बॉटल नेक इफेक्ट है क्या? आपके पास यहां पर देखना इसे, यहां पर डिफरेंट आप मतलब एलील्स हैं यहाँ पे, ये डिफरेंट एलील्स हैं यहाँ पे, ये ये डिफरेंट एलील्स हैं यहाँ, ठीक है, क्लियर, डिफरेंट एलील्स हैं। मैं क्या दिखा रहा हूं समझना। इसके अंदर मान लो ये डिफरेंट एलील्स हैं, तो हुआ ये, हुआ ये कि इसमें मैंने जब फिल किया कुछ ही एलील आई, फिर बाद में उसका नंबर बढ़ गया, ठीक है। तो इसका मतलब अगर आप ध्यान से देखो, इससे मैं पूरी अगर बॉटल बनाऊं तो इससे ये अलग हो गया, तो एक तरीके से एलील फ्रीक्वेंसी में बदलाव आ गया बहुत उसमें कम समय में। इसको जरा देखो कैसे देखते हैं हम लोग, ध्यान से सुनना बेटा, इसको हम कैसे देखते हैं, बॉटल नेक इफेक्ट को समझते कैसे हैं, ये सुनो ध्यान से। बॉटल नेक इफेक्ट को कैसे देखते हैं समझना। बॉटल नेक इफेक्ट को ऐसे देखते हैं कि हमारे पास एक्चुअल में क्या होता है कि मैं सीजनल फ्लक्चुएशन के थ्रू बताता हूं इसको। देखो मान लो आप क्या करो, एक पॉपुलेशन बनाओ, ऐसे क्या करो, एक पॉपुलेशन बनाओ, ये पॉपुलेशन बना दिया आपने, देखो ये पॉपुलेशन बना दिया आपने, ये मान लो एक बड़ी पॉपुलेशन है, इसमें बहुत सारी एलील दिखा रहा हूं मैं आपको, ध्यान से देख लेना पहले मैं क्या बना रहा हूं। ये बहुत सारी एलील है अभी, ठीक है, ये बहुत सारी अलग अलग टाइप की एलील है, ठीक, क्लियर, या इंडिविजुअल हैं, इनके अंदर एलील्स हैं, अलग अलग टाइप की बना दी मैंने।
ये बना दी मैंने, ध्यान से देखना, मतलब ये जो डॉट्स दिखा रहा हूं ये अलग-अलग इंडिविजुअल है, ठीक है। अब क्या हुआ, एक सीजनल फ्लक्चुएशन होती है। सीजनल फ्लक्चुएशन का क्या मतलब है बता रहा हूं। सीजनल फ्लक्चुएशन का मीनिंग ये है बेटा हमारे पास, सीजनल फ्लक्चुएशन का मीनिंग ये है कि किसी रीजन से ये पॉपुलेशन का सीजन नहीं है अभी, तो सीजनल फ्लक्चुएशन से क्या हुआ हमारे पास, सीजनल फ्लक्चुएशन से क्या हुआ समझना ध्यान से। सीजनल फ्लक्चुएशन, तो सीजनल फ्लक्चुएशन से मतलब हम ये कहते हैं कि ये एक फेवरेबल सीजन में इतने सारे इंडिविजुअल है पॉपुलेशन में, अलग-अलग एलील है, एक सीजनल फ्लक्चुएशन हुई। सीजनल फ्लक्चुएशन मतलब मान लो आज टेम्प, आज क्या हो गया, विंटर आ गया, उसमें क्या हुआ, किसी रीजन से ये वाले इंडिविजुअल ज्यादा हो गए, मतलब ये वाले इंडिविजुअल ही बच पाए एक तरीके से, ये, ये वाले। अच्छा, और जब दोबारा से फेवरेबल कंडीशन आई और ये दोबारा से उतनी बड़ी पॉपुलेशन बना, दोबारा से ये वापसी उतनी बड़ी पॉपुलेशन बना, तो उसमें सिर्फ यही वाली एलील्स होंगी जो उस वक्त प्रेजेंट थी। ये देखो, सिर्फ वही वाली एलील्स हैं जो उस समय प्रेजेंट थी। कौन सी उस समय प्रेजेंट थी? ये। तो अगर आप ध्यान से देखो, ओरिजिनल पॉपुलेशन ये है, ये ओरिजिनल पॉपुलेशन है। ओरिजिनल पॉपुलेशन सीजनल फ्लक्चुएशन की वजह से एक बॉटल नेक से पास होती है। What is bottle neck? Bottle की नेक पतली होती है, उसमें कुछ ही लोग जिंदा रह पाते हैं। तो हुआ क्या, इस सारों में से, इन सब में से कुछ लोग ही जिंदा रह पाए। फिर जब यहां पर दूसरा फेवरेबल कंडीशन आई, अगेन फेवरेबल आई और पॉपुलेशन बढ़ी, फेवरेबल कंडीशन में पॉपुलेशन बढ़ी, तो अगर आप ध्यान से देखो इसके कंपैरिजन में, इसके कंपैरिजन में मेरे पास एलील फ्रीक्वेंसी बदल चुकी है। आप ध्यान से देखो, एलील फ्रीक्वेंसी चेंज हो चुकी है बिल्कुल, आप कलर से मैच कर सकते हो, एलील फ्रीक्वेंसी चेंज हो गई। पर यह कैसे चेंज हुई? रैंडम, जरूरी नहीं है। हुआ ये कुछ ऐसा हुआ कि रैंडमली कुछ लोग बच गए, फिर उनका नंबर बढ़ गया। तो हमने ये कहा बॉटल नेक इफेक्ट क्या होता है कि हमारे पास कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं, जैसे मान लो आज पॉपुलेशन में दस हजार लोग हैं, ये मेरे पास टेन थाउजेंड लोग थे, यहां पर सिर्फ फाइव हंड्रेड बचे, लेकिन जो फाइव हंड्रेड बचे उसमें कोई पर्टिकुलर एलील के ज्यादा बचे, मान लो ये वाले कम थे बहुत, तो जब ये पॉपुलेशन वापसी बढ़ी, वापसी ये टेन थाउजेंड हुई, तो अब क्या हुआ है, ये टोटली बदल चुकी है उससे। तो इसे हम कह रहे हैं a large fluctuation. What is genetic drift? What is genetic drift? Genetic drift is किसी छोटी पॉपुलेशन में चेंज हुआ है एलील फ्रीक्वेंसी में कितना लार्ज, बड़ा चेंज हुआ, which is directionless. Directionless मतलब रेंडमली कोई भी बच गया और जरूरी नहीं है कि ये बेटर है उससे। क्लियर? और इसी को हम कह रहे हैं बॉटलनेक इफेक्ट। बॉटलनेक इफेक्ट का मतलब याद रखो, बॉटलनेक इफेक्ट क्या है, वो रीजन है जेनेटिक ड्रिफ्ट का। मतलब इस जेनेटिक ड्रिफ्ट का, इस जेनेटिक ड्रिफ्ट को कराने के लिए, इस जेनेटिक ड्रिफ्ट को कराने के लिए ये बॉटलनेक से पास हुआ है। इसी का ये डायग्राम है जो आपको हम दिखा रहे हैं बेटा यहाँ पे। ये जो डायग्राम है ये इसी तरीके से इसको एक्सप्लेन कर रहा है। ये कह रहा है कि मान लो ये बॉटल है, अलग-अलग उससे भरी हुई है, रेंडमली मैंने गिराया तो तीन चार कलर के गिर गए, फिर उन्हीं का नंबर बढ़ गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि रेंडमली इसकी जो एलील फ्रीक्वेंसी थी वो चेंज हो गई। तो इसका मतलब ये हुआ कि बॉटलनेक इफेक्ट में क्या-क्या पॉइंट याद रखोगे, मेरे पास सीजनल फ्लक्चुएशन होती है। सीजनल फ्लक्चुएशन से population pass through bottleneck, population pass through bottleneck, है ना, population pass through bottleneck, है ना, पॉपुलेशन एक बॉटलनेक से पास होती है, मतलब वो टाइम जब नंबर बहुत ज्यादा ही कम हो गया, जब वो उससे पास हुई, देख रहे हो यहाँ पर, फिर वो वापसी देख रहे हो ऐसे बढ़ गई। तो हमारे पास एक सिग्निफिकेंट चेंज होता है ना जब, उसे हम क्या बोलते हैं, जेनेटिक ड्रिफ्ट। तो जेनेटिक ड्रिफ्ट होने के लिए छोटी पॉपुलेशन में बदलाव होना जरूरी है। दूसरा, ये डायरेक्शनलेस है, हमें नहीं पता किधर होगा, जरूरी नहीं है ये एडप्टिव हो, फायदा करें, ये जरूरी नहीं है। क्लियर हो गई बात? अब आगे की बात करो जरा। आगे की बात ये है बेटा, एक हमने दो रीजन बोले थे, एक रीजन बोला था बॉटलनेक इफेक्ट और दूसरा हमने कहा था जेनेटिक ड्रिफ्ट के हमने दो रीजन बताए थे। एक हमने बोला था बॉटलनेक इफेक्ट और दूसरा बोला था हमने फाउंडर इफेक्ट। सेकंड क्या है, फाउंडर इफेक्ट। ठीक है, फाउंडर इफेक्ट क्या है देख रहे हैं, ध्यान से सुने। What is founder effect? Founder effect क्या है ध्यान से देखते हैं। What is founder effect? Founder effect क्या होगा, कुछ मान लो आपके पास ये मैंने, ये पॉपुलेशन है, इसमें ये इंडिविजुअल्स हैं, मान लो ये एक तरीके से इंडिविजुअल मतलब एलील रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो अब ये देखो, अब देखो हुआ क्या, इनमें से कुछ मेंबर बाहर मूव करा दो, मतलब कुछ मेंबर पॉपुलेशन छोड़ के बाहर आ गए, और एज अ छोटी पॉपुलेशन बाहर आए हैं, बड़ी पॉपुलेशन नहीं, तो एज अ छोटी पॉपुलेशन बाहर आ गए कुछ मेंबर, मतलब कुछ मेंबर हमारे पास एज अ स्मॉल पॉपुलेशन बाहर आ गए, ठीक है, एज अ स्मॉल पॉपुलेशन बाहर आ गए, कुछ ही मेंबर बाहर आए। अब वो जो मेंबर है मेरे पास उसमें कुछ ही टाइप की ज्यादा जीन्स हैं, जो ये वाले हैं यही ज्यादा आ गए। अब अगर आप ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, जब ये पॉपुलेशन बड़ी होगी, जब ये पॉपुलेशन बड़ी हो जाएगी, जब ये पॉपुलेशन हमारे पास बड़ी हो जाएगी, आप देखना ध्यान से, ये नॉर्मल उसके साइज की हो जाएगी, तो इसमें मेरे पास सिर्फ यही मेंबर होंगे। आप देख रहे हो, इसके पास सिर्फ यही मेंबर्स होंगे जो वहां से आए, ठीक है, क्लियर, और वही मेंबर हो गए। तो एक तरीके से एनसीईआरटी को अगर आप ध्यान से देखोगे तो हम लिखेंगे some member, some member move किया है, move out from original population, original population से मूव कर गए। अब ये यहां पर अगर आप ध्यान से देखो स्मॉल पॉपुलेशन की फॉर्म में आए हैं, और ये एक तरीके से ये जो स्मॉल पॉपुलेशन है दे आर फाउंडर ऑफ, एक तरीके से ये फाउंडर है, फाउंडर ऑफ न्यू पॉपुलेशन, नई पॉपुलेशन के ये फाउंडर है, और इसीलिए इसको हम क्या कह रहे हैं, फाउंडर इफेक्ट। तो अगर आप ध्यान से देखो, कंपेयर करो, ये जो पॉपुलेशन है मेरे पास, ये जो पॉपुलेशन है ये ओरिजिनल पॉपुलेशन से अलग हो गई, इसे जेनेटिक ड्रिफ्ट कह रहे हैं। तो genetic drift is due to यहां पर फाउंडर इफेक्ट, और यहां पर फाउंडर इफेक्ट की वजह से जेनेटिक ड्रिफ्ट हुई है, मतलब कुछ मेंबर बाहर चले गए पर सारे एलील वाले बाहर नहीं गए, कुछ बाहर चले गए। वहां से उन्होंने जब पॉपुलेशन बढ़ाई तो ये ओरिजिनल पॉपुलेशन से ड्रिफ्ट कर गई। ओरिजिनल पॉपुलेशन से ड्रिफ्ट करने का मतलब अलग होना, अलग होने का मतलब क्या हुआ, इसकी एलील फ्रीक्वेंसी और इसकी एलील फ्रीक्वेंसी में डिफरेंस आ गया, सही है, इसे हम जेनेटिक ड्रिफ्ट कह रहे हैं। तो जेनेटिक ड्रिफ्ट किसकी वजह से होता है, एक बॉटलनेक इफेक्ट, मतलब सीजनल फ्लक्चुएशन। तो जब भी क्वेश्चन आए सीजनल फ्लक्चुएशन की वजह से एलील फ्रीक्वेंसी में बड़ा बदलाव, तो वो जेनेटिक ड्रिफ्ट है। और जेनेटिक ड्रिफ्ट किसमें होता है, छोटी पॉपुलेशन की उसमें। दूसरा हम ये कहते हैं, हम ये कहेंगे कि अगर माइग्रेशन हो जाए, मतलब मूव कर जाए, उसकी वजह से आए तो वो फाउंडर इफेक्ट है। तो ये जो ओरिज-, देखो ओरिजिनल पॉपुलेशन से ये अलग हो गई, ये जन, ये जेनेटिक ड्रिफ्ट है, it is due to founder effect, कि मैंने ये नए फाउंडर बनाए, इसने फिर पॉपुलेशन बढ़ाई।
क्लियर है? सही है। और ये नॉर्मल बेटा एलील चेंज से फास्ट होता है, तो genetic drift is faster than any other process. ठीक है, क्लियर। अभी इसमें एक दो बचा हुआ उसको डिस्कस करेंगे, पहले देख लेना। और मुझे ऐसा लगा कि कुछ टॉपिक में मुझे हंड्रेड परसेंट मुझे मजा नहीं आया, अगर आपको डाउट रहेगा तो मैसेज करना टेलीग्राम पे, मैं दोबारा भी बताऊंगा। ठीक है, कई बार मुझे फील होता है तो मैं आपको बता देता हूँ ऑलरेडी। ठीक है, क्लियर? हाँ ठीक है बेटा। कई बार क्या हो रहा है कि जैसे वो हेल्थ इश्यूज की वजह से होता है कई बार कि मतलब अचानक से क्लास स्टार्ट करते हैं तो उतना फ्लो बनता नहीं है हमारे को खुद से कई बार। ठीक है, चलिए ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, इसको कंप्लीट करो और आ, देखते हैं कब डालेंगे, आज इवनिंग में या कल मॉर्निंग में, कोशिश करेंगे डालने के लिए। ठीक है बेटा, थैंक यू.